Hello everyone, welcome to study IQ। Study IQ के इस वीडियो में मैं पंजाब राज्य के पिछले 7 महीने के करंट अफेयर कवर करूंगा। काफ़ी डिटेल में मैं कवर करूंगा और बहुत ही ज़्यादा फिल्टर करके ये करंट अफेयर तैयार किए गए हैं, लगभग 15 से ज़्यादा न्यूज़पेपर और मैगजीन से। तो काफ़ी कॉम्प्रिहेंसिव है ये वीडियो और अगर आप इसको देख लेंगे तो पिछले 7 महीने के करंट अफेयर में आप काफ़ी कॉन्फिडेंट महसूस करेंगे अपने जो पंजाब का PCS exam है या फिर जो सब इंस्पेक्टर या जो लोकल स्टेट के एग्जाम होते हैं ग्रेड B, C, D, उन सब के अंदर। तो चलिए शुरू करते हैं पंजाब के करंट अफेयर। अगर आप SSC, CGL, CHSL, bank PO, clerk या UPSC की तैयारी कर रहे हैं तो हमारे पेन ड्राइव कोर्सेज उपलब्ध हैं। आप हमारी वेबसाइट पर जाकर ज़्यादा जानकारी ले सकते हैं या फिर दिए हुए 3 नंबर्स में से कोई भी एक नंबर डायल करके भी आप जानकारी ले सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले पंजाब का जो राज्य है उन्होंने एक वाइल्ड लाइफ बोर्ड बनाया है नया। वाइल्ड लाइफ मतलब होता है जो वन में, जंगल में जो जानवर रहते हैं उनके लिए जो बनाया जाता है, वाइल्ड लाइफ बोलते हैं उसे। तो उसके लिए एक वाइल्ड लाइफ बोर्ड बनाया है जो वाइल्ड लाइफ संबंधी डिसीजन लेगा। तो जो पंजाब की सरकार है उन्होंने 7 तारीख को इसको कॉन्स्टिट्यूट किया है वाइल्ड लाइफ बोर्ड को, और ये नोटिफिकेशन इशू किया था वहाँ के department of forest and wild life ने कि हमने एक वाइल्ड लाइफ बोर्ड बना दिया है। अब एक बात और याद रखिए, ये जो वाइल्ड लाइफ बोर्ड बना है ये 3 साल के लिए बना है और एक ऑप्शन रहेगा इसमें कि 1 साल और इसकी जो टेन्योर है वो एक्सटेंड की जा सकती है, यानी 4 साल तक के लिए उसे एक्सटेंड किया जा सकता है। इससे पहले शिरोमणि अकाली दल और भाजपा की जो सरकार थी उन्होंने एक बोर्ड बनाया था, वाइल्ड लाइफ बोर्ड, अपने टाइम में, और उसको उन्होंने 1 साल का एक्सटेंशन दिया था। यानी जो पुराने वाला जो बोर्ड था वो 4 साल के लिए था, लेकिन अब जो नई सरकार आई है उन्होंने अपना खुद का एक वाइल्ड लाइफ बोर्ड बनाया है और ये भी सेम है, 3 साल के लिए बनेगा और 1 साल तक एक्सटेंड हो सकता है। अब जो वाइल्ड लाइफ बोर्ड है उन्होंने एक निर्णय लिया। निर्णय ये लिया कि पंजाब में जो नील गाय हैं ये काफ़ी ज़्यादा फसल को बर्बाद कर देती है। तो पंजाब वाइल्ड लाइफ बोर्ड ने ये कहा कि किसान जो हैं उनको अलाउ कर दिया कि अगर वो चाहें तो नील गाय को मार सकते हैं जिससे क्रॉप डैमेज ना हो। वैसे भी आप जानते हैं 30% से ज़्यादा भारत में जो फसल है वो जानवर या पेस्ट, कीड़े वगैरह ये ख़त्म कर देते हैं। और क्योंकि नील गाय जो बिश्नोई कम्युनिटी है उनके लिए एक काफ़ी पूजनीय जानवर होता है, तो बिश्नोई कम्युनिटी की वजह की ओर से काफ़ी प्रोटेस्ट चल रहे हैं इस डिसीजन को लेकर। इसलिए बिश्नोई कम्युनिटी वहाँ के जो मंत्री हैं उनसे भी मिले, चीफ मिनिस्टर से भी मिलने गए थे। तो अब देखना होगा कि ये डिसीजन सरकार रिवर्स करती है कि नहीं। एक मोबाइल ऐप लॉन्च हुआ है, ये किसने लॉन्च किया? ये लॉन्च किया Guru Angad Dev veterinary and animal science university, जिसे हम शॉर्ट में बोलते हैं गडवासू। और ये जो यूनिवर्सिटी है इसने लॉन्च किया एक मोबाइल ऐप। अब ये जो मोबाइल ऐप है ये पशुधन के लिए किया गया है, लाइव स्टॉक के लिए किया गया है। और ये जो मोबाइल ऐप है इसका नाम रखा गया है precision of dairy farming.
Precision of dairy farming, और इसको बनाया है extension education department of university ने। दूसरी बात, ये ऐप काम क्या करेगा? ये जो हमारे डेयरी फार्मर होते हैं, जो पशुधन रखते हैं, पशुपालन करते हैं, उनकी क्वेरीज को आंसर करेगा। उनकी जो भी शिकायतें हैं, क्वेरी हैं, वो इस पर आंसर की जाएंगी। दूसरी बात, ये जो ऐप है ये दो लैंग्वेजेस में उपलब्ध है, इंग्लिश और पंजाबी। Punjab के जो मुख्यमंत्री हैं उन्होंने एक पार्टीशन म्यूजियम इनॉग्रेट करा अमृतसर के अंदर। ये वैसे अगस्त के महीने में हुआ है, लेकिन इंपॉर्टेंट था तो मैंने इस वीडियो में इंक्लूड कर लिया है। पार्टीशन म्यूजियम बना है। जो पार्टीशन हुआ था उसके वक्त बहुत ज़्यादा इधर के लोग उधर जाते थे, उधर के लोग इधर आते थे, पाकिस्तान के इंडिया, इंडिया के पाकिस्तान, तो काफ़ी उनमें लोग उनकी जाने गई, तो उनको उन्होंने ट्रिब्यूट दी, श्रद्धांजलि अर्पित करी और अगस्त 17 का दिन रखा पार्टीशन रिमेम्बरेंस डे, यानी पार्टीशन को यादगार बनाने के लिए पार्टीशन को याद किया जाएगा हर साल 17 अगस्त को। इसको मनाया जाएगा पार्टीशन रिमेम्बरेंस डे। और ये क्वेश्चन आ सकता है डायरेक्ट कि पार्टीशन म्यूजियम कहां बना है, तो वो बना है अमृतसर शहर में। Punjab के मुख्यमंत्री जो हैं कैप्टन अमरिंदर सिंह, उन्होंने 15 करोड़ रुपए सैंक्शन कर दिए हैं। एक स्मारक बनेगा, मेमोरियल जिसे बोलते हैं, जलंधर में बनेगा। इस मेमोरियल का नाम है जंग ए आज़ादी। जंग ए आज़ादी मेमोरियल बनेगा जलंधर में। इस राज्य के जो पर्यटन मंत्री हैं टूरिज्म के लिए, वो हैं मशहूर क्रिकेटर नवजोत सिंह सिद्धू जी। इसका पहला चरण ऑलरेडी कंप्लीट हो चुका है जून 2017 में, इसी साल कंप्लीट हुआ है पहला चरण। हालांकि इसकी जो ये सैंक्शन हुआ था 2012 में जब पुरानी सरकार थी तब, और लेकिन इसका पहला चरण कंप्लीट हुआ है जून 2017 में, और अब इसका दूसरा चरण बनने जा रहा है जंग ए आज़ादी। टोटल खर्चा इसमें आएगा 315 करोड़ रुपए। इसमें एक चीज़ और जान लीजिए, जंग ए आज़ादी में आप सोच रहे होंगे है क्या बेसिकली, इसमें कई सारी चीज़ें बनेंगी। एक एम्फी थिएटर बनेगा, कई सारी चीज़ें जो हमारे मार्टर्स हैं, जो फ्रीडम फाइटर वगैरह हैं, उनको उनकी याद में एक तरह से ये मनाया जाएगा, उनको यादगार बनाने के लिए, जिससे हम उन्हें भूले ना जिन्होंने देश के लिए बलिदान दिया, तो उसके लिए मनाया जाएगा जंग ए आज़ादी मेमोरियल। इसके अलावा एक छोटा सा चीज़ और बताता हूँ, जो हमारी केंद्र सरकार है, सेंट्रल गवर्नमेंट, उन्होंने एक स्कीम स्टार्ट करी हुई है जिसका नाम है विद्या वीरता अभियान। याद रखिए इसका नाम विद्या वीरता अभियान। विद्या वीरता अभियान ये है कि जितने भी कॉलेज हैं और यूनिवर्सिटी हैं उनमें एक दीवार बनाई जाएगी। इस दीवार पर फोटो होगा हमारे 21 परमवीर चक्र विजेताओं का। परमवीर चक्र जो है वो शांति के टाइम नहीं दिया जाता, सिर्फ युद्ध के समय दिया जाता है, वॉर के टाइम दिया जाता है। War time highest gallantry award है भारत का ब्रेवरी के लिए, शौर्य के लिए सबसे ऊंचा अवार्ड है परमवीर चक्र। लेकिन 1999 के बाद वो किसी को भी नहीं मिला है, क्योंकि उसके बाद कोई युद्ध ही नहीं हुआ। 1999 में हुआ था कारगिल युद्ध, तो 1999 अब लगभग 18 साल से ज़्यादा हो गए हैं, किसी को भी परमवीर चक्र नहीं मिला है। तो जो आज के स्टूडेंट हैं वो कहीं उसकी महत्वता को भूल ना जाएं। तो हमारा जो मानव संसाधन विकास मंत्रालय है, HRD, human resource development, उन्होंने कहा कि हर कॉलेज और यूनिवर्सिटी में एक दीवार बनवाओ, सरकारी कॉलेज में ये काम होगा, और उन पे वो 21 परमवीर चक्र विजेता जिन्होंने भारत के लिए जो अपनी जान दी, उनके फोटो इस पे होंगे, जिससे बच्चों के अंदर एक राष्ट्रभक्ति की भावना जागेगी। तो इस अभियान का नाम याद रखिए, विद्या वीरता अभियान। और केंद्र सरकार ने कहा ये सारे यूनिवर्सिटी में किया जाएगा, तो ऑफकोर्स Punjab के यूनिवर्सिटी में भी किया जाएगा। अब बात करते हैं स्वच्छ सर्वेक्षण 2017 की। स्वच्छ सर्वेक्षण जो है ये काफी अच्छा कंसेप्ट है। पिछले 2 साल से लगातार इसमें मैसूर भारत का सबसे साफ शहर घोषित किया गया है। इसके अंदर जो भारत के शहर हैं उन्हें रैंक किया जाता है कि कौन कितना साफ है, कई पैरामीटर्स के ऊपर। म्युनिसिपल सेल्फ डिक्लेरेशन, म्युनिसिपैलिटी जो है उसका वो अपना खुद का स्कोर देती है, लोगों से पूछा जाता है आपके हिसाब से कितना साफ है, यानी सिटीजन फीडबैक होता है। ऑन साइट ऑब्जर्वेशन होता है, यानी जो अधिकारी हैं वो जाते हैं और चेक करते हैं कि वास्तव में कितना साफ है। तो इसमें टोटल स्कोर लिया जाता है। तो सब भारत का सबसे साफ शहर पिछले 2 साल लगातार था मैसूर, जो कर्नाटक में है, मैसूरू बोलते हैं इसे, मैसूरू। लेकिन इस साल का जो इंडेक्स आया है लेटेस्ट 2017 का, उसमें है इंदौर। इंदौर भारत का सबसे साफ सुथरा शहर है और भारत का दूसरा सबसे साफ सुथरा शहर है मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल, और इंदौर भी है मध्य प्रदेश में, यानी टॉप 2 पोजीशंस हैं मध्य प्रदेश की। तो शुरू के टॉप 10 आपको पता होने चाहिए। विशाखापट्टनम, सूरत। विशाखापट्टनम एक तट के ऊपर है, यहाँ शिप बिल्डिंग वगैरह इंडस्ट्री भी है, आंध्र प्रदेश। मैसूरू, मैसूर देखिए 5वें नंबर पे पहुंच गया, 1 फिर 1 और फिर 5। तिरुचिरापल्ली, जिसको हम शॉर्ट में बोलते हैं त्रिची, यह है तमिलनाडु में। नई दिल्ली फिर 7वें नंबर पे है। नावी मुंबई, तिरुपति, वडोदरा गुजरात में, वडोदरा का पुराना नाम था बड़ौदा। फिर है चंडीगढ़। अब इसमें इंपॉर्टेंट चीज याद रखने वाली ये है कि Punjab का कोई भी शहर, अगर चंडीगढ़ को मैं हटा दूं, क्योंकि चंडीगढ़ तो यूनियन टेरिटरी है, हालांकि Punjab की राजधानी है, लेकिन हम चंडीगढ़ को यूजुअली अलग काउंट करते हैं क्योंकि वो एक केंद्र शासित प्रदेश है। चंडीगढ़ है 11वें नंबर पे, भारत का 11वां सबसे साफ सुथरा शहर है चंडीगढ़। और शुरू के 50 में एक भी Punjab का शहर नहीं है। टॉप 10 तो भूल जाइए, टॉप 50 में भी नहीं है, टॉप 100 में भी Punjab का कोई शहर नहीं है। तो आपको यह पता होना चाहिए कि कौन कौन से हैं। टॉप 50 में सबसे ज़्यादा गुजरात के हैं 12, दूसरे नंबर पे मध्य प्रदेश के हैं 11 और तीसरे नंबर पे आंध्र प्रदेश के हैं 8।
तो पंजाब का परफॉर्मेंस कैसा है देख लेते हैं। टॉप 10 में कोई भी साफ सुथरा शहर नहीं है, टॉप 50 जो सबसे अच्छे शहर है उनमें भी नहीं है, टॉप 100 में भी नहीं है। नीचे की बात करते हैं, नीचे से 50 में पंजाब के 5 हैं, नीचे से 100 में पंजाब के 7 हैं। यानी कि जो भारत के 100 सबसे गंदे शहर हैं उनमें पंजाब के 7 हैं, और जो सबसे 50 जो बॉटम 50 हैं उनमें 5 हैं। तो कौन कौन से हैं ये? पंजाब का सबसे जो साफ सुथरा एरिया है वो है SAS नगर। बात हो रही है मोहाली की, ये मोहाली के अंदर है ये कॉर्पोरेशन, इसका स्थान है 121। और सबसे गंदा है मुक्तसर, मुक्तसर है 428 नंबर पे। अब पंजाब के जो इसमें काउंट हुए हैं, क्योंकि इसमें 434 जो डिस्ट्रिक्ट हैं, 434 जो सिटी हैं उन्हें रैंक किया गया, तो इनमें सबसे जो गंदा शहर है पूरे भारत का वो है गोंडा, उत्तर प्रदेश में, ये है 434 नंबर पे। 433 यानी भारत का दूसरा सबसे गंदा शहर है भूसावल, और भूसावल है महाराष्ट्र में। तो आप देख सकते हैं पंजाब के जो शहर हैं वो कितनी नीचे हैं। मुक्तसर 428 नंबर पे, यानी नीचे से 7वें या छठे नंबर पे हो गया। फिर है अबोहर, और बाकी शहरों के सबके रैंकिंग याद रख सकते हैं। SAS नगर 121, भटिंडा 132, लुधियाना 140, पठानकोट 188, फिरोजपुर 222, जालंधर 233, अमृतसर 258। ये देखिए अमृतसर 258, जहाँ पे 50% जो पंजाब के टूरिस्ट आते हैं वो अमृतसर के लिए आते हैं, तो इसकी रैंकिंग देखिए 258। बरनाला 284, होशियारपुर 323, मलेरकोटला 363, मोगा 369। तो ये आप रैंकिंग देख सकते हैं पंजाब का परफॉर्मेंस। और ये है नीचे के 6 सबसे गंदे, तो नीचे के 8। अब इनमें गोंडा जैसे मैंने बताया, भूसावल महाराष्ट्र में, तीसरा सबसे गंदा है बगाहा बिहार में, हरदोई उत्तर प्रदेश, फिर कटिहार बिहार, फिर है बहराइच उत्तर प्रदेश, और फिर है मुक्तसर और अबोहर, 427 और 428। चलिए कुछ और news की तरफ बढ़ते हैं। क्या पंजाब एक ईमानदार राज्य है या करप्ट है, भ्रष्टाचार है? तो पंजाब भारत का छठे नंबर पे सबसे ज़्यादा करप्ट स्टेट है, ये कहा सेंटर फॉर मीडिया स्टडीज़ ने। इनकी रिपोर्ट आई है, 11वां जो इनका एनुअल करप्शन स्टडी हुई है, जिसका नाम है CMS India corruption study 2017। इसमें भारत के 20 राज्यों को उनका सर्वे किया गया। तो भारत में टोटल ही है 29 राज्य और 7 केंद्र शासित प्रदेश, 29 में से 20 राज्यों का सर्वे किया गया। जनरली इनमें हम नॉर्थ ईस्ट वगैरह के जो राज्य हैं वो काउंट नहीं करते हैं, यूजुअली जो मेनलैंड का जो पार्ट है उसी का काउंट करते हैं। तो 20 राज्यों में कर्नाटक है भारत का सबसे करप्ट स्टेट। कर्नाटक में 77% रेस्पोंडेंट्स ने यह कहा कि उन्हें कोई भी काम करवाने के लिए रिश्वत देनी पड़ती है। दूसरे नंबर पे है आंध्र प्रदेश, तीसरे पे तमिलनाडु, चौथे पे महाराष्ट्र, पांचवें पे जम्मू कश्मीर और छठे पे है पंजाब।
चौथा राष्ट्रीय समिट हुआ good replicable practices and innovations in public health care system. ये हुआ मध्य प्रदेश में इंदौर में। इंदौर मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा शहर है, हालांकि राजधानी नहीं है, राजधानी भोपाल है। तो ये इसलिए हुआ कि हम हमारी जो पब्लिक हेल्थ केयर सर्विस है, सरकारी अस्पताल हैं जो, उनको कैसे अच्छा कर सकते हैं, इस पे एक फोर्थ नेशनल समिट हुआ। अब इसका इनॉग्रेशन किया हमारी लोकसभा की स्पीकर सुमित्रा महाजन ने। इसमें बात किस पे हुई? इसमें बात हुई नेशनल हेल्थ पॉलिसी 2017 के ऊपर और हम सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स को कैसे अचीव कर सकते हैं। अब ये सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स क्या हैं? टोटल हैं 17। संयुक्त राष्ट्र संघ के जो 193 देश हैं उन्होंने मिलकर एक शपथ ली। उन्होंने कहा 15 साल के अंदर हम ये 17 गोल्स अचीव कर लेंगे और ये 15 साल हैं 2016 से 2030। इसको बोलते हैं एजेंडा 2030 और इसमें हमें ये 17 चीज़ें अपनानी हैं सारे संयुक्त राष्ट्र संघ के 193 देशों को। इससे पहले 15 साल, यानी मैं बात कर रहा हूं 2001 से 2015, इन 15 सालों में हम फॉलो करते थे मिलेनियम डेवलपमेंट गोल्स यानी MDG। उनको बाद में चेंज करके कर दिया गया सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल। फर्क इतना है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल है 17 और मिलेनियम डेवलपमेंट गोल है 8। तो अब हम किसको फॉलो कर रहे हैं? Sustainable development goal. अब हमें हेल्थ केयर की जरूरत क्यों है? हेल्थ केयर की जरूरत इसलिए है क्योंकि ये है सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल 3, जो कहता है गुड हेल्थ और वेल बीइंग सब कंट्रीज को मिलकर अचीव करना है, तो हमें भी अचीव करना है। अब इसमें कई अवार्ड भी दिए गए, तो ये अवार्ड दिए हमारे हेल्थ मिनिस्ट्री ने, हमारे हेल्थ मिनिस्टर ने जेपी नड्डा। अब इसमें देखिए, जब कोई पेशेंट डॉक्टर के पास जाता है, या तो पेशेंट को डॉक्टर देखने के बाद बाहर की बाहर विदा कर देता है या फिर उसे एडमिट कर लेता है। अगर बाहर की बाहर देख लेता है तो उसे बोलते हैं आउट पेशेंट डिपार्टमेंट। तो जो आउट पेशेंट सर्विसेज हैं सबसे, उसके लिए जो अवार्ड दिया गया, जो बेस्ट स्टेट हैं, ये अवार्ड 3 राज्यों को मिला, गुजरात, Punjab और झारखंड। तो Punjab इसमें है, यानी बेस्ट ओपीडी सर्विसेज के लिए जो अवार्ड मिला वो मिला Punjab को, गुजरात को और झारखंड को। अब बात करते हैं Punjab में बिजली की। देखिए, Punjab भारत का पहला राज्य बना है जिसने एक ऐसा नंबर दिया है अपने नागरिकों को कि अगर आपके यहाँ कोई पावर कट आ जाता है, बिजली चली जाती है या बिजली से रिलेटेड कोई भी कंप्लेन है, तो उसके लिए आपको एक अलग नंबर दिया गया है। ये नंबर है 1912। आप इसको डायल कर सकते हैं, 24/7 ये नंबर चलता है, फोन पे भी और SMS पे भी। तो ये Punjab भारत का पहला राज्य बना जिसने एक अलग विशेष फोन नंबर दिया है पावर कट्स के लिए, पावर कट की कंप्लेन सुनने के लिए। दूसरी बात, Punjab का जो बिजली डिपार्टमेंट है जिसे बोलते हैं Punjab state power corporation limited PSPCL, इसको भारत का best performing power distribution utility का अवार्ड मिला है।
पावर डिस्ट्रीब्यूशन होता है बिजली का वितरण। अल्टीमेटली बिजली कहाँ बनती है? बांध पे बनती है, डैम्स वगैरह में बनती है, वहां से फिर उसको डिस्ट्रीब्यूट करना पड़ता है। तो सबसे अच्छा जो डिस्ट्रीब्यूट करता है भारत में वो है Punjab. Punjab को मिला है best performing power distribution utility in power sector का अवार्ड, और ये अवार्ड इन्हें दिया है central board of irrigation and power ने, यानी CBIP ने। और हमारे पावर मिनिस्टर कौन है? पावर ही नहीं, कोल के लिए और रिन्यूएबल एनर्जी के लिए हमारे मंत्री हैं पीयूष गोयल। अब बात करते हैं कुश्ती, रेसलिंग की बात करते हैं, पहलवानी की बात करते हैं। तो Punjab की एक टीम है जिसका नाम है NCR Punjab royal. इस बार इसने प्रो रेसलिंग लीग का जो सीजन 2 हुआ उसका खिताब जीत लिया और इन्होंने फाइनल में हराया हरियाणा को। हरियाणा को कुछ लोग फेवरेट्स कह रहे थे क्योंकि आप जानते हैं हरियाणा के रेसलर एकदम टॉप पे रहते हैं, ओलंपिक में पदल हरियाणा के रेसलर लेके आते हैं, लेकिन हरियाणा को हरा दिया इस बार इन्होंने फाइनल में। तो फाइनल खेला गया था केडी जाधव इंडोर स्टेडियम के अंदर, और ये केडी जाधव इंडोर स्टेडियम कहाँ पे है? नई दिल्ली में है। केडी जाधव जो हैं ये बहुत ही लेजेंडरी रेसलर होते थे भारत के। 1952 के हेलसिंकी ओलंपिक, हेलसिंकी फिनलैंड की राजधानी है, 1952 के हेलसिंकी ओलंपिक खेलों में इन्होंने ब्रॉन्ज मेडल जीता था, कांस्य पदक जीता था। और जो सीजन 1 हुआ था इनका प्रो रेसलिंग लीग का, उसमें भी हरियाणा फाइनल में हार गया था। किससे हारा था? मुंबई गरुड़ से हारा था। याद रखिए महाराष्ट्र भी एक वक्त पहलवानी में बहुत आगे था। महाराष्ट्र में एक जगह है जिसको बोलते हैं कोल्हापुर। कोल्हापुर तो उसे पहलवानों का नगर बोलते थे। तो महाराष्ट्र, हरियाणा, Punjab ये सब रेसलिंग के गढ़ माने जाते हैं। तो हरियाणा यानी कि 2 बार अभी सीजन हुआ है, सीजन 1 सीजन 2 दोनों में फाइनल में हारा है। एक बार हारा है मुंबई से पहला सीजन में, और इस बार हारा है Punjab की टीम थी NCR Punjab royal. तो याद रखिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। Punjab के पूर्व मुख्यमंत्री सुरजीत सिंह बरनाला, इनका निधन हो गया। काफी लंबे समय तक ये शिरोमणि अकाली दल पार्टी में रहे। जब ये मुख्यमंत्री थे तब भी शिरोमणि अकाली दल से थे। बाद में इनकी लड़ाई हो गई थी बादल, प्रकाश सिंह बादल जी से, फिर इन्होंने अपनी अलग पार्टी बना ली थी। तो सुरजीत सिंह बरनाला के ऊपर बहुत सारे सवाल पूछे जा सकते हैं। सबसे पहली बात, जब ये एक्सपायर हुए तो ये 91 वर्ष के थे। Punjab के मुख्यमंत्री कब से कब तक थे? 1985 से 1987। ये वो वाला दौर था जब Punjab में मिलिटेंसी अपने पीक पर थी। और आपको याद होगा जब ये चीफ मिनिस्टर थे लगभग 2.5 साल, उसके बाद फिर राष्ट्रपति शासन लगा दिया गया था, इतनी ज़्यादा मिलिटेंसी बढ़ गई थी। और ये 5 बार Punjab असेंबली में चुने गए, यानी विधानसभा में चुने गए, 67, 69, 72, 80 और 85। और 2 बार ये सांसद रहे, लोकसभा में भी चुने गए 1977 और 1998। इनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी यही थी बरनाला। 1969 में ये जस्टिस गुरनाम सिंह की जो सरकार थी Punjab में, जस्टिस गुरनाम सिंह गवर्नमेंट में शिक्षा मंत्री थे। 1977 में ये पार्लियामेंट में चुने गए थे, यहाँ पे मैंने लिखा है लोकसभा में चुने गए थे, 1977 में इलेक्ट हुए थे और 98 में। तो 1977 में आप जानते हैं ये इमरजेंसी वाला दौर था। इमरजेंसी में इंदिरा गांधी की सरकार जब गिरी थी, जयप्रकाश नारायण ने आंदोलन किया था। तो जयप्रकाश नारायण भारत के प्रधानमंत्री बनते, लेकिन अचानक उनकी किडनी फेल हो गई, इसीलिए मोरारजी देसाई जी को बनाया गया था भारत का प्रधानमंत्री। तो मोरारजी देसाई जी का जो कैबिनेट था उसमें ये भारत के एग्रीकल्चर मिनिस्टर थे 1977 में। इनके बारे में काफ़ी सारे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, तो सारे कवर करता हूं। मिस्टर बरनाला जो हैं ये सिर्फ एग्रीकल्चर मंत्री ही नहीं थे, बल्कि ये minister for consumer affair, power, chemical, fertiliser and rural development minister भी थे। और जब ये सब मंत्रालय संभाल रहे थे तो इन्होंने बांग्लादेश के साथ फरक्का एग्रीमेंट भी साइन किया था। ये फरक्का क्या है? फरक्का एक बैरेज का नाम है जिससे गंगा नदी का जो पानी है वो दो हिस्सों में बढ़ जाता है। गंगा नदी जो है फिर एक तरफ तो हुगली की तरफ चली जाती है, हुगली में इसका पानी आ जाता है जो कलकत्ता में हुगली नदी के किनारे, और दूसरा फिर ये डिवाइड होकर चली जाती है बांग्लादेश। बांग्लादेश में गंगा नदी को बोलते हैं पद्मा, जहां फिर ये ब्रह्मपुत्रा से मिला के मेघना फिर ये डेल्टा बनता है और फिर वहां सुंदरबन डेल्टा बनता है, मेघना नदी बनती है। तो ये फरक्का एग्रीमेंट साइन किया था बरनाला जी ने। उसके बाद बरनाला जो हैं ये गवर्नर रहे बहुत सारे राज्यों के, इन पे सब पे सवाल आ सकते हैं। देखिए तमिलनाडु के गवर्नर ये 3 बार बने, एक बार नहीं। और तमिलनाडु के इतिहास में ये सबसे ज्यादा बार गवर्नर बने हैं, यानी 3 बार। पहली बार ये तमिलनाडु के गवर्नर थे 1990 से 1991 तक, यानी सिर्फ 9 महीने के लिए। फिर ये लेफ्टिनेंट गवर्नर बने अंडमान निकोबार के। आप जानते हैं जो यूनियन टेरिटरी होती हैं उनमें हम गवर्नर को बोलते हैं लेफ्टिनेंट गवर्नर। तो अंडमान निकोबार के लेफ्टिनेंट गवर्नर बने ये दिसंबर 1990 से 18 मार्च 93, यानी लगभग 3 साल। उसके बाद ये अटल बिहारी वाजपेयी जी की गवर्नमेंट में ये केमिकल और फर्टिलाइजर मिनिस्टर थे और food and consumer affair minister थे, याद रखिए। तो ये दोबारा चुने गए थे 98 में लोकसभा के अंदर, और फिर ये सांसद बन गए थे और फिर मंत्री भी बन गए थे। उत्तराखंड फिर बन गया तो इन्हें फिर उत्तराखंड का गवर्नर बना दिया गया। उत्तराखंड जब बना, वाजपेयी जी के टाइम में बना था, 3 राज्य बने थे, उत्तराखंड, झारखंड और छत्तीसगढ़, आपको याद होगा। उत्तराखंड बना था यूपी से अलग होकर, झारखंड बना था बिहार से अलग होकर और छत्तीसगढ़ बना था मध्य प्रदेश से अलग होकर। तो उत्तराखंड के ये पहले गवर्नर थे 2000 से लेकर 2003, 2000 में बना था उत्तराखंड। इसके अलावा फिर ये आंध्र प्रदेश के गवर्नर रहे 2003 से 2004, और जब ये आंध्र प्रदेश के गवर्नर थे तो उड़ीसा का एडिशनल चार्ज इन्हें दिया हुआ था। उसके बाद ये तमिलनाडु के गवर्नर बने 2 बार लगातार, यानी 2004 से 2011 तक। तो आप देख सकते हैं 2 टर्म्स करी इन्होंने। और जब ये तमिलनाडु के गवर्नर थे तो साथ साथ इन्हें कुछ समय के लिए पुडुचेरी का एडिशनल चार्ज भी दिया हुआ था। तो 2 बार ये तमिलनाडु के यहाँ बने लगातार, और एक बार पहले तो तमिलनाडु के ये 3 बार गवर्नर रहे। और आप देख सकते हैं इतने सारे राज्यों के गवर्नर रहे। इनफैक्ट अगर मैं आपको बताऊं, भारत के ये दूसरे नंबर पे लॉन्गेस्ट सर्विंग गवर्नर है भारत के इतिहास में। भारत में गवर्नर पद का सबसे ज्यादा कार्यकाल रहा डॉक्टर AR Kidwai का, और दूसरे नंबर पे सुरजीत सिंह बरनाला जी का। और जैसा मैंने बताया, तमिलनाडु स्टेट के 300 साल के इतिहास में ये एकमात्र गवर्नर है जो 3 टर्म्स इन्होंने किए हैं।
इन्होंने दो किताबें भी लिखी हैं। एक किताब है my other two daughters, मेरी दूसरी दो बेटियां, और दूसरी किताब है story of an escape quest for freedom. ये दोनों किताबें इन्होंने खुद लिखी हैं। अब बात करते हैं गुटखा, पान मसाला, इन सब की। देखिए, पंजाब में पहले जो सेल है गुटखा की, पान मसाला की, जिनमें तंबाकू होता है, वो बैन कर दी गई थी। लेकिन ऐसा देखा गया कि कुछ लोग क्या कर रहे थे, पैकेट के ऊपर लिखते थे माउथ फ्रेशनर, और अंदर जो उसमें होता था उसमें फिर गुटखा मिला के बेचते थे। ये भी बैन हो गया है, यानी कि मैन्युफैक्चरिंग ही बैन कर दी है। तो पंजाब की सरकार ने एक साल के लिए गुटखा, पान मसाला ये सब कंप्लीटली बैन कर दिया है, खासकर वो जिसमें तंबाकू है, निकोटीन है इत्यादि। स्वास्थ्य के लिए ये अच्छा नहीं है। प्रोसेस्ड हो, फ्लेवर्ड हो, सेंटेड हो, सुगंधित चबाने वाला टोबैको, हर तरह का बैन हो गया है। सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर था इसलिए बैन किया गया है। अब जो केंद्र सरकार है उन्होंने पंजाब को कैश क्रेडिट अप्रूव कर दिया है, यानी कैश क्रेडिट पॉलिसी। पंजाब देखिए बुरी तरह से कर्जे में डूबा हुआ है। पंजाब के ऊपर जो कैश क्रेडिट अमाउंट है, आउटस्टैंडिंग अमाउंट, वो है 31,000 करोड़ रुपए। तो पंजाब का ये आउटस्टैंडिंग अमाउंट जो है ये कन्वर्ट कर दिया जाएगा एक लोन के अंदर, यानी पंजाब को, केंद्र सरकार को 31,000 करोड़ रुपए देने हैं। तो पंजाब इसे अगले 20 सालों में दे सकता है, हाफ ईयरली इंस्टॉलमेंट, यानी हर 6 महीने में कुछ कुछ पैसा करके दे सकता है। तो ये रियायत, ये एक तरह की इन्होंने मोहलत दी है पंजाब को, कैश क्रेडिट अप्रूव किया है पंजाब के लिए, याद रखिए। और इन्होंने इसके लिए एक रूल जो है वो आपको याद रखना है, rule 12 transaction of business rule 1961, इस कानून के तहत ये प्रधानमंत्री ने अप्रूव किया है पंजाब के लिए स्पेशल। पंजाब विधानसभा की बात करते हैं। पंजाब में आप जानते हैं चुनाव हुए थे, काफ़ी सारे राज्यों में एक साथ चुनाव हुए थे, 5 राज्य और केंद्र शासित प्रदेश मिला के उनमें एक साथ चुनाव हुए थे। पंजाब एकमात्र राज्य है जहां पे कांग्रेस की सरकार आई। तो पंजाब के लेजिस्लेटिव असेंबली इलेक्शन की बात करते हैं 2017 की। 4 फरवरी को इलेक्शन हुए थे, 117 सीटें हैं वहां की विधानसभा में पंजाब की, और 11 मार्च 2017 को वोटिंग काउंट हुई। शिरोमणि अकाली दल और भारतीय जनता पार्टी की पहले सरकार थी, प्रकाश सिंह बादल मुख्यमंत्री थे, लेकिन बाजी पलट गई। तो चुनाव जब हुए तो उसमें वोटिंग हुई लगभग 77%, 77%। इनकम्बेंसी बहुत स्ट्रांग थी क्योंकि 2 टर्म लगातार किए इन्होंने शिरोमणि अकाली दल ने। कैप्टन अमरिंदर सिंह आ गए। तो आप देख सकते हैं अब जो सीटें हैं उनमें 77 सीटें कांग्रेस ने जीती, तो काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस किया। और इनफैक्ट दूसरे नंबर पे पार्टी आई आम आदमी पार्टी। तो आम आदमी पार्टी जो है इन्होंने 20 सीट जीती और प्रकाश सिंह बादल और कांग्रेस ने मिलके, मतलब शिरोमणि अकाली दल और बीजेपी ने मिलके टोटल जीती सिर्फ 15, जो पिछली बार से 41 कम थी। कांग्रेस की पिछली बार से 31 ज़्यादा थी। टोटल 38.5% वोट मिले हैं कांग्रेस को। तो कैप्टन अमरिंदर सिंह को फिर विधानसभा का लीडर चुन लिया गया और इन्हें मुख्यमंत्री बना दिया गया।
अब जो कैबिनेट है ये सारा नया बना है, तो आपको याद रखने हैं, ज़्यादा नहीं है आपकी ये जो इस वीडियो है अभी तक कैबिनेट एक्सपेंशन नहीं हुआ है। हालांकि ये कह रहे हैं कि अभी कैबिनेट एक्सपेंड करेंगे, लेकिन फिर जो विनोद खन्ना जी थे उनकी डेथ हो गई, गुरदासपुर से वो एमपी थे, और फिर वो बोले कि थोड़ा सा अब हम डिले कर देते हैं उस प्रोसेस को, वरना कैबिनेट एक्सपेंशन हो जाता तो फिर आपको बहुत सारे नाम याद रखने पड़ते, अभी तक नहीं हुआ है। तो अभी आपको सिर्फ 7-8 मंत्री याद रखने हैं बस। हाँ, उनके डिपार्टमेंट काफ़ी सारे हैं। कैप्टन अमरिंदर सिंह जो हैं, इनके पास मुख्यमंत्री तो ये हैं ही, इनके पास गृह मंत्रालय भी है, home affair, justice, general administration, vigilance personnel. Brahm Mohindra, ये हेल्थ मिनिस्टर हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है ये, हेल्थ मिनिस्ट्री इनके पास है। Medical education, research, parliamentary affairs. Navjot Singh Sidhu बहुत इंपॉर्टेंट है, tourism, culture, archives and museum. इनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी भी याद रखिए, कैप्टन अमरिंदर सिंह की कॉन्स्टिट्यूएंसी है पटियाला अर्बन, ब्रह्म मोहिंद्रा की है पटियाला रूरल, नवजोत सिंह सिद्धू की है अमृतसर ईस्ट। मनप्रीत सिंह बादल, ये इन्होंने बजट पे प्रस्तुत करा, तो ये शॉर्ट शॉर्ट क्वेश्चन है। अभी लगभग 1.5 महीने पहले इन्होंने बजट प्रस्तुत करा है पंजाब का, ये वित्त मंत्री है, वहाँ के फाइनेंस मिनिस्टर है। इनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी है भटिंडा अर्बन। साधु सिंह धर्मसोत, साधु सिंह धर्मसोत इनकी है forest, wild life, printing, stationery, welfare of SC and BCs, Nabha constituency. Tript Rajendra Singh Bajwa, rural development and panchayat, water supply sanitation, Fatehgarh Churian. Rana Gurjeet Singh, irrigation and power, Kapurthala. और Charanjit Singh Channi, technical education and industrial training institute, Chamkaur Sahib. Aruna Chaudhary, इन ये एजुकेशन है इनके पास, ये एजुकेशन मंत्री हैं, इनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी है दीनानगर। और रजिया सुल्ताना, PWD और social security and development of women and children, Malerkotla. तो ये याद रखिए। इसके अलावा पंजाब की सरकार ने 33% आरक्षण दे दिया है महिलाओं को राज्य में जो जॉब्स हैं उनके अंदर। पंजाब ऐसा करने वाला पहला राज्य है जिन्होंने 33% रिजर्वेशन दिया है महिलाओं को जॉब्स में, कॉन्ट्रैक्चुअल अपॉइंटमेंट्स के अंदर। दूसरी बात इंपॉर्टेंट, पंजाब में ऑलरेडी जो महिलाएं हैं उन्हें जो पंचायती राज इंस्टीट्यूशन है और लोकल बॉडीज हैं, अर्बन लोकल बॉडीज, उनमें 33% रिजर्वेशन था। अब इसको बढ़ा के कर दिया है पंजाब की सरकार ने 50%, यानी कि जो पंचायती राज में और लोकल बॉडी इलेक्शन है उनमें 50% और जो जॉब्स हैं और जो कॉन्ट्रैक्चुअल अपॉइंटमेंट्स हैं उनमें 33%। इसके लिए ये पूछ सकते हैं कौन कौन से पुराने कानूनों को बदला जाएगा। इसके लिए इन्होंने पंजाब म्युनिसिपल एक्ट ऑफ 1911 को चेंज किया है, Punjab municipal corporation act of 1976 को चेंज किया है और पंचायती राज एक्ट ऑफ 1994 को चेंज किया है। इन तीनों पुराने जो कानून हैं इनमें संशोधन किया है।
अब बात करते हैं, Punjab की सरकार ने एक डिसीजन ये लिया है, कहीं पे भी अगर कोई उद्घाटन होता है तो उस पर जो उद्घाटन करने वाला है उसका नाम लिखा जाता है पत्थर के ऊपर। अब ये सब नहीं चलेगा। तो मुख्यमंत्री हो, चाहे वो मंत्री हो, चाहे वो कोई भी विधायक हो, उसका नाम किसी भी फाउंडेशन स्टोन के ऊपर नहीं लिखा जाएगा किसी भी पब्लिक प्रोजेक्ट के, याद रखिए। और दूसरी बात, जो लिखा क्या जाएगा फिर अगर नाम नहीं लिखा जाएगा, लिखा यह जाएगा कि ये जो प्रोजेक्ट है ये Punjab की जनता की मदद से पूरा हो पाया, यानी the project has been executed with the money of the tax payers, ये लिखा जाएगा। मंत्री का नाम नहीं लिखा जाएगा। यानी वीआईपी कल्चर खत्म करने की ये कोशिश की गई है Punjab की सरकार द्वारा। इसके अलावा चाहे वो लाल रंग की बत्ती हो, चाहे ऑरेंज कलर, एम्बर जिसे गोल्ड कलर बोलते हैं, या नीली ब्लू बीकन हो, ये नहीं लगाई जाएगी। ये नोटिफिकेशन आ गया है। किसी भी ऑफिशियल व्हीकल पे, चाहे वो एमएलए हो, चाहे वो अफसरशाही का हो, ब्यूरोक्रेट हो, चाहे पॉलिटिकल अपॉइंटी हो या राज्य का कोई मंत्री हो, बत्ती किसको अलाउड है? सिर्फ बत्ती सिर्फ अलाउड है चीफ मिनिस्टर को, हाई कोर्ट, Punjab और हरियाणा हाई कोर्ट के जजेस को, और एम्बुलेंस या फिर जो अग्निशमन, जो फायर ब्रिगेड है उसको, बस, और किसी को बत्ती अलाउड नहीं है। दूसरी बात, जो अकाली दल की जब पार्टी थी तो उन्होंने एक पुलिस को कंट्रोल करने के लिए एक सिस्टम शुरू करा था, हल्का इंचार्ज सिस्टम, जिसमें ये पुलिस को आसानी से अफेक्ट कर सकते थे। पावर एब्यूज का ये एकदम एग्जाम्पल था, क्योंकि जो हल्का इंचार्ज होते थे उन्होंने पूरा लोकल एडमिनिस्ट्रेशन कंट्रोल कर रखा था, पूरी पुलिस को कंट्रोल कर रखा था। अब ये हल्का इंचार्ज सिस्टम खत्म कर दिया है कांग्रेस की सरकार ने आते ही। तो याद रखिए, ये एक पुलिस रिफॉर्म्स का एग्जाम्पल है नई सरकार के अंडर। कैबिनेट ने मंजूरी दे दी है, Punjab में एक बनेगा हॉर्टिकल्चर बोर्ड। अब ये हॉर्टिकल्चर क्या होता है? आप फल उगाइए, फूल उगाइए, सब्जियां उगाइए, ये सब हॉर्टिकल्चर के अंदर आता है। ये बहुत बड़ी ब्रांच है हॉर्टिकल्चर। तो हॉर्टिकल्चर बोर्ड क्या करेगा? Punjab में जो किसान हैं वो बहुत ज़्यादा आत्महत्या कर रहे हैं, जबकि Punjab में 95% से ज़्यादा एश्योर्ड इरिगेशन है, यानी कि ऐसी ज़मीन है जिसमें पानी है, एश्योर्ड इरिगेशन, सिंचाई की कोई कमी नहीं है, लेकिन मिनिमम सपोर्ट प्राइस ना मिलने की वजह से और दूसरे कारणों की वजह से किसान आत्महत्या कर रहे हैं। Punjab में इस साल भी रिकॉर्ड आत्महत्या हुई है। तो कैबिनेट ने एक तो यह कहा है कि जो किसान हैं अगर वो सिर्फ गेहूं और चावल ही उगाते रहे तो फिर वो अपनी इनकम को बढ़ा नहीं सकते, तो उन्हें फल, सब्जियां ये सब उगाने चाहिए, यानी हॉर्टिकल्चर पे जोर देना चाहिए। इसके लिए सरकार ने एक हॉर्टिकल्चर बोर्ड बनाया है। ये एक प्रॉपर अलग एडमिनिस्ट्रेटिव बॉडी होगी जो सिर्फ हॉर्टिकल्चर संबंधी प्रोजेक्ट्स को कैरी आउट करेगी। इसमें फार्मर को सिर्फ गेहूं और चावल नहीं बल्कि हॉर्टिकल्चर की क्रॉप्स उगाने के लिए प्रेरित किया जाएगा, जिससे वो अपनी इनकम को बढ़ा सकें।
दूसरी बात, इससे पहले सरकार ने एक state agriculture marketing development board बनाया था जिसे मंडी बोर्ड कहते हैं। ये उसी तरह से बनाया जाएगा। It is very similar to state agriculture marketing development board या मंडी बोर्ड। इतना ही नहीं, एक अलग से यूनिवर्सिटी भी बनेगी और ये यूनिवर्सिटी जो बनेगी ये सिर्फ फल सब्जियों के लिए बनेगी या फिर फ्लोरिकल्चर के लिए बनेगी। याद रखिए, सिर्फ फूल फल या सब्जियों के लिए, उनके विकास के लिए, उनके डेवलपमेंट के लिए, जहां पे अनुसंधान रिसर्च किया जाएगा उनके लिए बनेगी। जैसे वेटरनरी साइंसेज जो होती है, जानवरों की जो मेडिकल साइंस होती है उसे वेटरनरी साइंस बोलते हैं, उसके लिए बनाई गई थी गुरु अंगद देव यूनिवर्सिटी लुधियाना में। तो मैंने आपको बताया था इस यूनिवर्सिटी के बारे में। तो उसी तरह से बनेगी एक अलग यूनिवर्सिटी, स्पेशलाइज्ड यूनिवर्सिटी बनेगी। एक और चीज़ बनेगी, एक किन्नो मंडी बनेगी पंजाब में। किन्नो, ये किन्नो होता है, ये एक तरह का संतरे जैसा होता है, एक अलग फल होता है, ये सिट्रस फ्रूट होता है ये। तो किन्नो मंडी बनेगी जहां पे कोल्ड स्टोरेज भी होगी, और ये किन्नो मंडी बनेगी अबोहर में, साउथ पंजाब में। दूसरी बात देखिए, पंजाब जो है वहां पे अगर आप देखें फ्रूट्स और वेजिटेबल, पूरे पंजाब में जितनी भी ज़मीन पे खेती होती है उसका सिर्फ 4% हिस्सा ऐसा है जिस पे फ्रूट और वेजिटेबल की खेती होती है। तो पंजाब में इसीलिए हॉर्टिकल्चर को प्रमोट करने की बात हो रही है। पूरे पंजाब में जितनी भी ज़मीन है जिस पे खेती होती है उस पे 4% सिर्फ एरिया में फ्रूट और वेजिटेबल उगाए जाते हैं। अब पंजाब ग्रीन रेवोल्यूशन स्टेट है, हरित क्रांति पंजाब में आई थी। तो हरित क्रांति जो पंजाब में आई उसमें सिर्फ फोकस किया गया पेट भरने पे, यानी वीट और राइस पे, पैडी, पैडी मतलब राइस, धान। और भारत में जितना भी गेहूं और चावल है उसका 50% लगभग पंजाब से आता है। इसीलिए इसे हम बोलते हैं grain bowl of the country, grain bowl of India. कुछ और news देखते हैं इंपॉर्टेंट। पंजाब की सरकार ने यह कहा है कि जितने भी स्वतंत्रता सेनानी हैं उन सबको एक घर फ्री ऑफ कॉस्ट दिया जाएगा। इतना ही नहीं, हर महीने 300 यूनिट ऑफ फ्री इलेक्ट्रिसिटी दी जाएगी, यानी 300 यूनिट बिजली हर महीने उन्हें फ्री ऑफ कॉस्ट दी जाएगी और एक घर हर फ्रीडम फाइटर को दिया जाएगा। ये कैप्टन अमरिंदर सिंह ने कहा है अपनी पहली कैबिनेट मीटिंग के बाद। इसके अलावा जो फ्रीडम फाइटर हैं उन्हें एक ट्यूबवेल कनेक्शन भी दिया जाएगा और उन से टोल टैक्स भी नहीं लिया जाएगा। याद रखिए, टोल टैक्स नहीं लिया जाएगा और ट्यूबवेल कनेक्शन दिया जाएगा सबको, और साथ में घर दिया जाएगा और 300 यूनिट बिजली दी जाएगी हर महीने फ्री ऑफ कॉस्ट। पंजाब के कैबिनेट ने एक और इंपॉर्टेंट डिसीजन लिया है। एक प्रैक्टिस होती है पंजाब में जिसको बोलते हैं कुर्की। कुर्की को खत्म कर दिया गया है। कुर्की बेसिकली ये है, अगर कोई अपनी जमीन को गिरवी रख देता है और वो लोन वापस नहीं कर पाता है तो आप उसकी जमीन नीलाम करके पैसा वसूल लो।
यानी कि जो मॉर्टेज लैंड होता है उसको ऑक्शन कर दो। अब इससे जो गरीब किसान है बेचारे, तो ये प्रैक्टिस, इससे काफ़ी ज़्यादा ज़मीन उनकी छिन जाती थी। इसके लिए उन्होंने section 67A of the Punjab cooperative societies act 1961 को एबॉलिश कर दिया है। याद रखिए ये सारे सेक्शन इंपॉर्टेंट है एमसीक्यूज के लिए। Section 67A of the Punjab cooperative society act 1961, इसको खत्म कर दिया है, जिसकी वजह से कुर्की को भी खत्म कर दिया है। याद रखिए ये किसानों को बचाने के लिए किया गया है, जिससे किसान आत्महत्या ना करें, क्योंकि किसान से जब उसकी जमीन छिन जाती है तो फिर वो आत्महत्या करने के लिए मजबूर हो जाता है, विवश हो जाता है। इसके अलावा पंजाब की सरकार ने एक डिसीजन और लिया है। शिरोमणि अकाली दल की जब सरकार थी, बीजेपी के साथ मिलकर जब एनडीए की सरकार थी, तब उन्होंने एक स्कीम चलाई थी। ये स्कीम ये थी कि जिसकी भी लड़की की शादी होती है, एक तरह से उसको गिफ्ट दिया जाएगा, शगुन। तो उसके लिए इन्होंने, प्रकाश सिंह बादल जी ने इस स्कीम का नाम रखा था शगुन। सरकार की तरफ से जो ब्राइड्स हैं उन्हें 15,000 रुपये मिलते थे शादी पे। कांग्रेस की सरकार ने यह कहा था कि हम उसको बढ़ा के 51,000 कर देंगे अगर हम चुन के आते हैं तो। चुन के वो आ गए हैं, पर उन्होंने अमाउंट नहीं बढ़ाया है, बल्कि उन्होंने क्या करा, अमाउंट तो रखा 15,000 ही, लेकिन स्कीम का नाम पलट दिया। अब इसको शगुन नहीं कहा जाएगा, अब इसका नाम हो गया है आशीर्वाद। याद रखिए इसमें जो हाइक है, यानी जो पैसा है, उसमें इजाफा नहीं किया गया है, याद रखिए। और एक इंपॉर्टेंट डिसीजन ये लिया गया है कि जो अमाउंट है, जो 15,000 रुपये मिलेंगे, वो डायरेक्ट बैंक अकाउंट में जाएंगे, ऑनलाइन पेमेंट डिजिटल कर दिया गया उसे। इसके अलावा सरकार ने कुछ और परिवर्तन करे हैं। पंजाब में जो डिपार्टमेंट ऑफ एग्रीकल्चर है उसका नाम पलट दिया है, उसका नाम पलट के हो गया है department of agriculture and farmers welfare, यानी किसानों का वेलफेयर, किसानों का उत्थान, किसानों का विकास, ये और जोड़ दिया गया है आगे। अब इसका नाम हो गया है department of agriculture and farmers welfare. एक और डिपार्टमेंट का नाम बदल दिया है, डिपार्टमेंट ऑफ इरिगेशन। इरिगेशन मतलब होता है सिंचाई। डिपार्टमेंट ऑफ इरिगेशन का नाम पलट के कर दिया है department of water resources. Water resources मतलब जल संसाधन, डिपार्टमेंट ऑफ वाटर रिसोर्सेज। और ये इसलिए किया गया है, इसमें जो कैबिनेट के जो मंत्री वगैरह थे जो मीटिंग में थे, उन्होंने कहा ये हमने इसलिए किया है जिससे जो पानी है, पानी की कमी हो रही है, वाटर टेबल नीचे जा रहा है, तो उसके बारे में जागरूकता बढ़ेगी, क्योंकि हम जल संसाधनों पे फोकस करेंगे, सिर्फ सिंचाई पे नहीं। एक और कैबिनेट ने इंपॉर्टेंट डिसीजन लिया है, जो सेक्शन 12 है Punjab agriculture produce market act 1961 का, इसमें संशोधन किया जाएगा, अमेंडमेंट किया जाएगा, और इसमें एडमिनिस्ट्रेटर अपॉइंट किए जाएंगे जो ऑफिशियल ड्यूटी निभाएंगे मार्केट कमेटीज़ की। याद रखिए एक साल के लिए, एक साल के लिए, याद रखिए। तो ये section 12 of the Punjab agriculture produce market act 1961 में संशोधन करके प्रॉपर एडमिनिस्ट्रेटर अपॉइंट किए जाएंगे, नियुक्त किए जाएंगे, जो ऑफिशियल ड्यूटीज निभाएंगे मार्केट कमेटी की एक साल के लिए।
इसके अलावा पंजाब की सरकार ने ये कहा है जो एसिड विक्टिम है, जैसे कई बार होता है कि लड़कियों पे एसिड फेंक दिया जाता है और फिर उनकी पूरी ज़िंदगी बर्बाद हो जाती है, उनको पंजाब की सरकार अब से वित्तीय सहायता देगी, पैसा देगी। कितना देगी? 8,000 रुपये पर महीना। जो भी एसिड अटैक के विक्टिम हैं, इसको नाम दिया गया है एसिड विक्टिम स्कीम 2017। ये इसलिए किया गया है कि जिससे वो अपना खर्चा उठा सकें, अपना उसके उनके लिए एक सोशल सिक्योरिटी हो। तो इसको पैसे को देगा कौन, इस पूरी स्कीम को चलाएगा कौन? Department of social security and development of women and children ये चलाएगा। तो याद रखिए, इससे जो विक्टिम है या उनके जो परिजन हैं, फैमिली मेंबर, रिलेटिव वगैरह हैं, वो इस भुगतान के लिए अप्लाई कर सकते हैं डिस्ट्रिक्ट सोशल सिक्योरिटी ऑफिसर के पास, जो उनके डिस्ट्रिक्ट के अंदर होता है। 8,000 रुपये पर महीने दिए जाएंगे एसिड अटैक विक्टिम को। अब बात करते हैं पंजाब के सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ की, जो है पर्यटन, टूरिज्म। और टूरिज्म मंत्री भी हैं काफ़ी जोशीले नवजोत सिंह सिद्धू। अब देखिए, 3 स्कीम चलाई हुई हैं हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट ने और पंजाब भी उनसे अछूता नहीं है। पहली स्कीम है स्वदेश दर्शन। देखिए, स्वदेश दर्शन ये है, इसमें जो भी खर्चा होगा हमारी केंद्र सरकार देगी, सेंट्रल गवर्नमेंट देगी, और उसमें टूरिज्म के लिए सर्किट बनाए जाएंगे। फॉर एग्जाम्पल, सर्किट बनाने का फ़ायदा क्या होता है? अब अगर मान लीजिए मैं अमृतसर गया, और मैं वास्तव में अमृतसर पिछले साल गया था घूमने, तो वहाँ पे गोल्डन टेम्पल, अगर ये तो अंडरस्टूड है कि गोल्डन टेम्पल तो हर कोई जाएगा ही, तो वहाँ पे कई लोग जलियांवाला बाग उन्हें पता नहीं है तो वो नहीं जाएंगे। लेकिन अगर आप एक सर्किट बना दें तो उस सर्किट में 5 या 6 पर्यटन स्थल रख दीजिए, तो जो भी टूरिस्ट आएगा वो उस सर्किट में सब घूमेगा। इससे ज़्यादा कमाई होगी, खासकर विदेशी टूरिस्ट आएगा तो उसमें फॉरेन एक्सचेंज हम अर्न करेंगे, और अगर लोकल टूरिस्ट भी आएगा तो उससे काफ़ी ज़्यादा जो लोकल पॉपुलेशन है उसका विकास होगा, क्योंकि लोकल पॉपुलेशन का विकास होता है डायरेक्ट और इनडायरेक्ट एम्प्लॉयमेंट से। डायरेक्ट एम्प्लॉयमेंट होता है जिसमें जो डायरेक्ट मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म में काम कर रहे हैं। इनडायरेक्ट एम्प्लॉयमेंट क्या होगा, अब वहाँ पे अगर कहीं लेट से जलियांवाला बाग है, उसके आसपास कोई फलों की रेडी लगा लेगा, ऑटो वाले होंगे, रिक्शा वाले, ये सब इनडायरेक्ट टूरिज्म है। तो दोनों बढ़ता है पर्यटन बढ़ने से, इसलिए जॉब्स क्रिएट होते हैं। तो स्वदेश दर्शन स्कीम का कंसेप्ट ये है कि जो लोकल लोग हैं उनका विकास किया जाएगा टूरिज्म के लिए सर्किट बना के, और पर्यटन के लिए जो भी नेसेसरी इंफ्रास्ट्रक्चर है वो क्रिएट किया जाएगा। इसका नाम है स्वदेश दर्शन स्कीम। और स्वदेश दर्शन स्कीम को कौन चला रहा है? हमारा ministry of tourism. Very very important. हमारे टूरिज्म मंत्री कौन है? डॉक्टर महेश शर्मा। चलिए अब आते हैं दूसरी स्कीम पे। दूसरी स्कीम है प्रसाद। नाम से ही पता चल रहा है प्रसाद। प्रसाद होता क्या है? किसी भी भगवान की पूजा के बाद हमें प्रसाद मिलता है, तो प्रसाद की फुल फॉर्म है pilgrimage rejuvenation and spiritual augmentation drive and Swadesh Darshan.
देखिए ये है प्रसाद की फुल फॉर्म। अब प्रसाद की जो कंसेप्ट है वो ये है कि हमारी भारत की जो धार्मिक जगह है उनका विकास किया जाएगा। तो इसमें प्रसाद में धार्मिक स्थान चुने गए हैं जिनका विकास किया जाएगा, और इसको भी चला रहा है ministry of tourism along with Swadesh Darshan. और तीसरी स्कीम है हृदय। हृदय की फुल फॉर्म है heritage city development and augmentation Yojana, ये फुल फॉर्म है इसकी। इसका मतलब जो वो शहर जो हमारे सांस्कृतिक धरोहर हैं उनका विकास किया जाएगा। लेकिन एक इंपॉर्टेंट डिफरेंस ये है, स्वदेश दर्शन स्कीम और प्रसाद स्कीम इन्हें चला रहा है ministry of tourism headed by doctor Mahesh Sharma, लेकिन हृदय स्कीम को चला रहा है urban development ministry. Urban development ministry जो आता है नरेंद्र सिंह तोमर के अंडर, वो है हमारे रूरल डेवलपमेंट मिनिस्टर भी और अर्बन डेवलपमेंट मिनिस्टर भी। अब सवाल यह है कि पंजाब को क्या इससे फायदा हो रहा है? बिल्कुल हो रहा है। तो प्रसाद स्कीम जब लॉन्च हुई थी 2014-2015 में, तो इसमें 12 जगह चुनी गई थी, 12 धार्मिक जगह। उनमें पंजाब का एक शहर था, वो है अमृतसर। उसके बाद पंजाब में कोई और शहर नहीं आया है इसमें, सिर्फ पंजाब में एक ही है प्रसाद स्कीम के तहत जिसको डेवलप किया जाएगा, वो है अमृतसर। हालांकि बाद में एक शहर जोड़ा गया था पटना, और फिर बाद में 2015 में और 2016 में 12 और जोड़ दिए गए। तो अगर क्वेश्चन आए कि प्रसाद स्कीम के तहत कितने जगह है जिनको डेवलप किया जाएगा, तो आंसर है 25 धार्मिक शहरों को डेवलप किया जाएगा, जिनमें पंजाब में है एक और वो है अमृतसर। क्या हृदय से कोई फायदा हुआ है? बिल्कुल हुआ है। हृदय में 12 शहर आइडेंटिफाई किए गए हैं जिन्हें 500 करोड़ रुपए की लागत से डेवलप किया जाएगा। नवंबर 2018 तक डेडलाइन है। और हृदय स्कीम को कौन चला रहा है? अर्बन डेवलपमेंट मिनिस्ट्री, ना कि मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म। हृदय स्कीम जो है इसमें भी अमृतसर है, क्योंकि अमृतसर एक हेरिटेज सिटी भी है। इसमें 12 जो शहर हैं वो ये हैं: अजमेर, अमरावती, बदामी, द्वारका, गया, कांचीपुरम। कांचीपुरम जो है ये साड़ियों के लिए फेमस है तमिलनाडु में। वेलनकन्नी भी तमिलनाडु में, वाराणसी, मथुरा, पुरी, वारंगल। वाराणसी का पुराना नाम था बनारस। तो ये सब शहर हैं जिनको डेवलप किया जाएगा। अमरावती ये अभी अभी आंध्र प्रदेश की राजधानी बनी है, तेलंगाना की हैदराबाद बना दी गई है, अमरावती आंध्र प्रदेश की बन गई है। तो अमृतसर याद रखिए, ये हृदय में भी है और प्रसाद स्कीम में भी है। अब टूरिज्म पंजाब के लिए इंपॉर्टेंट क्यों है? देखिए इंपॉर्टेंट इसलिए है, अगर मैं बात करूं काफ़ी पहले की, तो पंजाब का नंबर आता था 28 भारत में, यानी पंजाब में टूरिस्ट बिल्कुल ही नहीं आते थे। और आएंगे भी क्यों? आपको पता होगा पंजाब में जो मिलिटेंसी मूवमेंट था, खालिस्तान मूवमेंट, वो चल रहा था, काफ़ी आतंकवाद था। तो पंजाब स्टेबल ही बहुत बाद में हुआ है। और पंजाब में जो थोड़े बहुत टूरिस्ट आते थे बस वो गोल्डन टेम्पल की वजह से आते थे। लेकिन पंजाब का नंबर 28 से बढ़ के हो गया 12। ये मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म रिपोर्ट के हिसाब से बता रहा हूं आपको, ये रिपोर्ट 2012 के हिसाब से। इसके बाद लेटेस्ट मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म के हिसाब से कोई रैंकिंग नहीं है, तो 12th spot है टूरिस्ट अराइवल्स में। और पिछले साल, मतलब पिछले 3 साल में, उससे पहले अगर हम देखें, जैसे 2010 में पंजाब में जो टूरिस्ट आए थे हमारे खुद के घरेलू भारत के टूरिस्ट, वो थे लगभग 1 करोड़। और 2015 में अगर हम देखें तो ये हो गया 2.5 करोड़। यानी पंजाब में जो टूरिज्म है वो 2010 से 2015 में 2.5 गुना बढ़ गया।
और जो फॉरेन टूरिस्ट की अगर मैं बात करूं, फॉरेन टूरिस्ट आए थे इसी 2010 से 2015 में, अगर हम चेंज देखें तो 1.37 लाख आए थे 2010 में, ये बढ़ गए लगभग 2.5 लाख 2015 में। यानी कि पंजाब में जो टूरिज्म है वो कंटिन्यूसली ग्रो कर रहा है। और दूसरी बात, अगर हम देखें कि पंजाब का जो स्टेट का जीडीपी है, राज्य का जो जीडीपी है जिसे बोलते हैं स्टेट जीडीपी, उसमें टूरिज्म का कितना हिस्सा है, तो वो है 0.71% सिर्फ। इसीलिए ज़रूरत है टूरिज्म को बढ़ाने की। और अब टूरिज्म मिनिस्टर हैं नवजोत सिंह सिद्धू, और उसमें काफ़ी इन्होंने एफर्ट दिए हैं टूरिज्म को बढ़ाने के लिए, जो मैं सारे आपको बताऊंगा क्या क्या एफर्ट हुए हैं। दूसरी बात, पंजाब ने टूरिज्म को बढ़ाने के लिए 2012 में टूरिज्म को एक इंडस्ट्री घोषित कर दिया था। याद रखिए, tourism was declared as an industry in December 2012 और टूरिज्म पॉलिसी बनाई थी नवंबर 2015 में उस वक्त की प्रकाश सिंह बादल सरकार ने, जिसमें होटल खोलने वालों को छूट दी गई थी, जैसे उन्हें वैट एग्जेम्पशन दिया गया था, यानी जो होटल के मालिक हैं उन्हें वैट नहीं भरना पड़ेगा। दूसरी बात, पिछले साल क्या हुआ है 2016 में वो बताता हूँ। 2016 में जो नए होटल खुलेंगे जितने भी पंजाब में, उनको लग्जरी टैक्स नहीं देना पड़ेगा 40% और लाइसेंस फी भी नहीं देनी पड़ेगी। ये सब इसलिए किया गया है जैसे ज़्यादा होटल खुलें, ज़्यादा टूरिज्म बढ़े। तो मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म ने प्लान ये बनाया है कि पंजाब में 3 सर्किट बनाए जाएंगे। मैंने आपको बताया था कि सर्किट बनाए जाएंगे। सर्किट क्या होता है? कई सारी चीज़ें एक ही चक्कर में कवर जिससे हो जाएं लोकल लोगों के विकास के लिए। तो पहला सर्किट है अमृतसर, राम तीर्थ, सराय अमानत खां, वाघा बॉर्डर, ये एक सर्किट है, ये माझा रीजन के अंदर है। इसमें कई और भी चीज़ें हैं, जैसे दुर्गियाना मंदिर है, जलियांवाला बाग है, कंपनी बाग है और गोविंदगढ़ फोर्ट है, गोविंदगढ़ का किला जो अभी अभी रिफर्बिश हुआ है, पूरा नवीनीकरण किया गया है इसका, इसको रेनोवेट किया गया है। मालवा की बात करते हैं, मालवा एरिया में लुधियाना, मोगा, फिरोजपुर, भटिंडा, मुक्तसर और फरीदकोट, ये एक सर्किट बनाया गया है पूरा, इसमें ये सारे एरिया हैं। और भटिंडा जो है ये वैसे ही काफ़ी अच्छा टूरिस्ट स्पॉट है, इसमें दमदमा साहिब, किला मुबारक और फरीदकोट का जो किला है वो सब भी इसमें जो विजिटर हैं उनको अट्रैक्ट करेंगे। तीसरा सर्किट है पटियाला, नभ, मलरकोटला, लुधियाना, फतेहगढ़ साहिब, ये तीसरा सर्किट है और इसमें भी काफ़ी सारे टूरिस्ट अट्रैक्शन हैं। इसके अलावा जो पटियाला में जैसे किला मुबारक कॉम्प्लेक्स, रंग महल, शीश महल, मोती बाग पैलेस, दरबार हॉल जिसे दीवान खाना बोलते हैं, बारादरी गार्डन, किला बहादुरगढ़, पंज बली गुरुद्वारा, मैजी दी सराय, तो ये काफ़ी सारे टूरिस्ट अट्रैक्शन है जिनके लिए टूरिस्ट सर्किट बनाया गया है। तो 3 टूरिस्ट सर्किट मेन है जो मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म बनाने का कोशिश कर रही है। इसके अलावा ब्यास बहुत ही खूबसूरत शहर है। पिछले साल मैं ब्यास गया था, अमृतसर भी गया था। तो ब्यास में मैं बाबा जयमल सिंह का जो डेरा है राधा स्वामी आश्रम, वहाँ भी गया था और बहुत ही खूबसूरत मुझे ब्यास लगा। ब्यास नदी भी मैंने देखी। और अब ब्यास को एक कंजर्वेशन रिजर्व बनाया जाएगा। देखिए कंजर्वेशन रिजर्व क्या होता है। ब्यास नदी है, ब्यास नदी है 185 किलोमीटर लंबी।
अब ब्यास नदी में मछली पकड़ नहीं सकते आप, मछली पकड़ने के लिए जो जाल है वो नहीं डाल सकते और किसी भी तरह का शिकार नहीं कर सकते, यानी कोई भी व्यावसायिक तौर पर फिशिंग, नेटिंग और हंटिंग बैन कर दी गई है ब्यास नदी के अंदर। इसके अलावा घड़ियाल एक खास तरह के मगरमच्छ होते हैं, डॉल्फिन और कई तरह की और मछलियां हैं जो जानबूझकर इस नदी के अंदर ब्रीड की जाएंगी, उनको रखा जाएगा जिससे टूरिज्म बढ़े। तो ये किया गया है, इसे एक कंजर्वेशन रिजर्व बनाया गया है। Punjab वाइल्ड लाइफ डिपार्टमेंट ने डिक्लेयर किया है इसे कंजर्वेशन रिजर्व। किसे? ब्यास नदी को। अभी जो घड़ियाल होते हैं ये खास तरह के मगरमच्छ होते हैं। देखिए नॉर्मल मगरमच्छ नहीं होते घड़ियाल, मगरमच्छ नॉर्मल होते हैं, उनमें ये आगे स्नाउट, ये इतनी बड़ी चोंच नहीं होती। तो ये जो मगरमच्छ होते हैं इनमें आगे इस तरह की एक चोंच होती है और ये मिलते हैं गंगा नदी में, ज़्यादातर ये गंगा नदी में मिलते हैं। और इनका जो नाम है उसमें भी गैंगेटिकस आता है। अगर आप इनका साइंटिफिक नेम देखें तो उसकी जो स्पीशीज़ नेम है वो गैंगेटिकस लगता है। गंगा नदी में मिलते हैं मेनली। तो स्टेट ने ये डिसाइड करा है, पंजाब ने, कि 100 घड़ियाल मगरमच्छ ब्यास नदी के अंदर डाले जाएंगे जिससे पर्यटन बढ़े। अब ये घड़ियाल आएंगे कहाँ से? ये तो गंगा से ही आएंगे। तो ये बोल रहे हैं कि कुछ घड़ियाल इनके पास अपने खुद के हैं जो इन्होंने राज्य में ब्रीड करवाए हैं, और कुछ आएंगे उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश से। कहाँ कहाँ से आएंगे उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश में? मध्य प्रदेश में ये आएंगे मोरेना से, और उत्तर प्रदेश में ये आएंगे कुकरैल रिजर्व फॉरेस्ट से जो लखनऊ के पास है, वहां से आएंगे। कुछ और बात करते हैं। भारत का सबसे बड़ा झंडा जो भारत पाकिस्तान का बॉर्डर है, अटारी बॉर्डर, वहां पे फहराया गया। इसका उद्घाटन किया अनिल जोशी ने, और ये है जो ये सबसे बड़ा झंडा है, याद रखिए। सिर्फ बॉर्डर से 150 मीटर दूर है और पाकिस्तान की साइड से भी दिखता है। पाकिस्तान की साइड छोड़िए, लाहौर तक से दिखता है, इतना बड़ा है। 360 फुट का है ये, 110 मीटर। जो भी एग्जाम में एमसीक्यू आए या तो 110 मीटर लिखा होगा या 360 फुट लिखा होगा। फुट और फीट एक ही बात है, फुट सिंगुलर होता है, फीट प्लूरल होता है, कहीं उस पर भी कंफ्यूज हो आप। और ये उसकी लेंथ है, 24 मीटर उसकी विड्थ है और 55 टन वजन का है। 3.5 करोड़ रुपए का बना है ये। और आप जानते हैं बीटिंग रिट्रीट सेरेमनी होती है अटारी बॉर्डर पे, और ये टॉलेस्ट फ्लैग, इससे पहले जो था वो 360 फुट का नहीं था, वो था सिर्फ 300 फुट का। वो है रांची, जो झारखंड की राजधानी है, वहाँ पर। अमृतसर के पास एक और झंडा है बहुत बड़ा, 170 फुट का, ये है रंजीत एवेन्यू पब्लिक पार्क के अंदर। लेकिन अब जो है ये एक भारत का रिकॉर्ड है, 360 फीट का ये झंडा है। इसके अलावा चंडीगढ़ के अंदर डेस्टिनेशन नॉर्थ ईस्ट ये त्यौहार इनॉग्रेट हुआ। डेस्टिनेशन नॉर्थ ईस्ट, तो डेस्टिनेशन नॉर्थ ईस्ट को, जो नॉर्थ ईस्ट के लिए एक अलग मंत्रालय है जिसको बोलते हैं DONER, तो इसको बोलते हैं development of north eastern region का डिपार्टमेंट। उसके हमारे जो मिनिस्टर ऑफ स्टेट हैं वो कौन है? डॉक्टर जितेंद्र सिंह।
तो इस बार इन्होंने कहा कि अगर हमें नॉर्थ ईस्ट का विकास करना है तो हमें 3 H का सहारा लेना पड़ेगा। ये 3 H कौन कौन से हैं? एक है हॉर्टिकल्चर, दूसरा है हैंडीक्राफ्ट और तीसरा है हैंडलूम। अगर ये तीनों का विकास होगा तो ऑटोमेटिकली नॉर्थ ईस्ट का विकास हो जाएगा। इस पे चर्चा हुई और ये हुआ चंडीगढ़ के अंदर। एक ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़, Punjab और जम्मू कश्मीर में दोनों मिलके एक डैम बना रहे हैं। वैसे बन तो Punjab में रहा है, फायदा Punjab को है इससे। इस डैम का नाम है शाहपुर कंडी डैम। ये स्टॉल हो गया था, जम्मू कश्मीर बोला हम इसे नहीं बनने देंगे, लेकिन फाइनली अब ये बन रहा है। तो ये डैम है क्या? देखिए, शाहपुर कंडी डैम जो प्रोजेक्ट है ये रावी नदी के ऊपर बनेगा। रावी नदी के ऊपर ऑलरेडी एक इंपॉर्टेंट डैम है जिसका नाम है रंजीत सागर डैम, जिसको हम थीन डैम भी बोलते हैं। और ये जब डाउन स्ट्रीम पानी आता है उससे, जब डाउन स्ट्रीम पानी आता है तो देखिए रावी जो नदी है आप जानते हैं ये इंडस नदी में जाके मिल जाती है और ये जम्मू कश्मीर से Punjab की तरफ आती है। तो रावी नदी डाउन स्ट्रीम आती है तो उस पर एक और बांध बनाने का प्रोजेक्ट है जिसका नाम है शाहपुर कंडी डैम। ये रोका क्यों था? जम्मू कश्मीर ने रोक दिया था ये 2014 में, और तब से 3 साल हो गए हैं ये बना नहीं है, लेकिन अब दोबारा ये बनने जा रहा है। ये डैम बनेगा गुरदासपुर डिस्ट्रिक्ट में Punjab में, और इसकी हाइट होगी 55.5 मीटर, 55.5 मीटर हाई। ये 5000 हेक्टेयर ज़मीन Punjab में और जम्मू कश्मीर में, Punjab में इरिगेट करेगा और जम्मू कश्मीर में 72,000 हेक्टेयर इरिगेट करेगा और साथ में 206 मेगावाट पावर भी बनाएगा। इसमें कंडीशन क्या है? कंडीशन ये है कि इस डैम से जो बिजली बनेगी वो Punjab को जम्मू कश्मीर को देनी पड़ेगी। अब ये जो इरिगेशन प्रोजेक्ट है ये स्टार्ट हो गया था बनना 2013 में ही, लेकिन फिर जम्मू कश्मीर बोला हम पानी नहीं देंगे, हम पानी शेयर नहीं करेंगे। और जम्मू कश्मीर ने ये कहा, उस वक्त जो सरकार थी उसने ये कहा कि हम ये श्योर नहीं है कि Punjab का जो कमिटमेंट है कि वो हमारे साथ बिजली बनने के बाद बिजली शेयर करेगा और जो इकोनॉमिक बेनिफिट है इस डैम को बनने के वो हमारे साथ शेयर करेगा या नहीं। लेकिन अब इस पर काफ़ी एडवांस बातें हो चुकी हैं सारी और अब ये डैम बनने जा रहा है। अब बात करते हैं पंजाब एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी की। पंजाब एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी जो है ये लुधियाना में है और इसने भारत का पहला जेनेटिकली मॉडिफाइड वैरायटी बनाया है बीटी कॉटन का। सवाल ये बीटी कॉटन होता क्या है? देखिए, कॉटन मतलब होता है रुई या कपास बोलते हैं इसे, ठीक है, कॉटन। अब कॉटन में जब किसान उगाते थे तो कीड़ा लग जाता था, उस कीड़े को बोलते थे बॉलवॉर्म। और आप मानेंगे नहीं, पूरे के पूरे खेत खत्म कर देता था ये कीड़ा, कुछ बचता ही नहीं था। तो साइंटिस्ट ने क्या किया, एक बैक्टीरिया लिया, इस बैक्टीरिया का नाम है बैसिलस थुरिजेनेसिस।
बैसिलस थुरिजेनेसिस, और इसका जीन निकाल के कॉटन के अंदर डाल दिया, यानी जेनेटिकली आनुवांशिक तौर पर कॉटन को मॉडिफाई कर दिया गया। तो ये क्या बन गया अब, जीन किसका डाला, बैसिलस थुरिजेनेसिस, इसको शॉर्ट में क्या बोलेंगे, बीटी, तो ये बन गया बीटी कॉटन। अब बीटी कॉटन का फायदा ये था, इसके जो बीज अगर आप बो दो तो उससे जो कॉटन बनेगी वो बॉलवॉर्म रेजिस्टेंट होगी, बॉलवॉर्म उसे नहीं खा पाएगा। तो बॉलवॉर्म के नए वैरायटी बनाए हैं पंजाब एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी ने, और सरकार ने 3 वैरायटी टोटल हैं जो अप्रूव कर दिए हैं। ये 3 वैरायटी कौन कौन से हैं जो पंजाब की सरकार ने अप्रूव करे हैं कि पंजाब में इनका कल्टीवेशन हो सकता है, इनको उगाया जा सकता है। और याद रखिए, भारत में जो जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप है एकमात्र है जो उगाने की परमिशन है, और वो है कॉटन। अभी कंट्रोवर्सी चल रही है बीटी ब्रिंजल को लेकर, जो ब्रिंजल मतलब जेनेटिकली मॉडिफाइड ब्रिंजल को लेकर, क्योंकि ये बैंगन आया है खास तरह का और इसको लेके, और एक चल रही है कंट्रोवर्सी मस्टर्ड को लेकर, जेनेटिकली मॉडिफाइड सरसों। पंजाब में भी काफ़ी मस्टर्ड है, आपने देखा होगा पंजाब में फिल्मों में दिखाते हैं कि वो येलो कलर के जो फूल होते हैं वो सब मस्टर्ड के खेत होते हैं, तो वो उस पर भी कंट्रोवर्सी चल रही है। तो ये ब्रिंजल और मस्टर्ड अभी भारत में शुरू नहीं हुए हैं, अभी सिर्फ कॉटन चल रहा है। और भारत में आज जितना भी कॉटन उगाया जाता है ज़्यादातर बीटी कॉटन ही उगाया जाता है। अब 3 वैरायटी कौन कौन सी हैं जो अप्रूव करी हैं Indian Council of Agriculture Research ने, नाम याद रखिए, एक है F1861, दूसरी है PAUBT1। देखिए PAU मतलब क्या है, पंजाब एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी, तो ये तो याद हो ही जाएगा आपको। और तीसरा है RS, RS मतलब क्या है, राजस्थान, RS 2013 for cultivation in Punjab. अब इसमें 3 जो अप्रूव करी है इनमें पंजाब ने कौन सी बनाई है, एक तो बनाई है PUBT1 और दूसरी बनाई है F1861। RS 2013 Punjab ने नहीं बनाई, ये राजस्थान ने बनाई है। तो मैं और डिटेल में जाता हूँ इसकी। अब ये जो तीनों वैरायटी हैं बीटी कॉटन की, इनमें जीन कौन सा है, जीन का नाम है Cry1AC gene. ये वो जीन है जो डाला गया इनके अंदर, और ये जीन भी उसी बैक्टीरिया से मिलता है, यानी बैसिलस थुरिजेनेसिस से मिलता है। और इसे बॉल वॉर्म जो कीड़ा है वो कॉटन को नहीं खा पाता, उसमें रेजिस्टेंस हो जाती है। अब राजस्थान एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी है बीकानेर में, उसने बनाया है RS 2013, जो तीसरे वाला है जो मैंने आपको यहाँ दिखाया RS 2013, और बाकी दो बनाए हैं पंजाब एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी ने। अब इसमें फ़र्क थोड़ा सा ये है कि जो PAUBT1 है ये तो पूरा ही पंजाब ने बनाया है कंप्लीटली, लेकिन जो दूसरे वाला है जो F1861 है इसको BT में कन्वर्ट करा है Central Institute for Cotton Research Nagpur ने, महाराष्ट्र के अंदर है Central Institute for Cotton Research. चलिए अब बात करते हैं संतोष ट्रॉफी। देखिए संतोष ट्रॉफी फुटबॉल के लिए खेली जाती है। इस बार जो 71वां संतोष ट्रॉफी खेला गया ये फाइनल गोवा में हुआ और इसमें पंजाब ने हरा दिया रेलवेज को। यानी अगर क्वेश्चन आए संतोष ट्रॉफी किसने जीता इस बार, तो आंसर है पंजाब, और स्कोर था 2-1 फाइनल में। दोनों गोल पंजाब की तरफ से दागे राजबीर सिंह ने।
अब Punjab के जो पूर्व कृषि मंत्री हैं गुरुदेव सिंह बादल, इनका निधन हो गया। ये 85 साल के थे। इन्होंने अपनी आखिरी सांस ली Dayanand medical college hospital Ludhiana में। ये शिरोमणि अकाली दल के सीनियर लीडर थे और ये चुनाव कहाँ से लड़ते थे? विधानसभा के पंजग्रेन कॉन्स्टिट्यूएंसी जलंधर, वहाँ से 5 बार एमएलए थे ये, याद रखिए, बहुत इंपॉर्टेंट लीडर थे गुरुदेव सिंह बादल। Punjab की जो सरकार है ये बुक बैंक खोल रही है हर स्कूल के अंदर। बुक बैंक क्या होता है? देखिए, बुक बैंक होता है अगर कोई धनी है तो वो गरीब बच्चों के लिए किताबें फ्री ऑफ कॉस्ट गिफ्ट कर सकता है। अपनी जो पुरानी किताबें हैं या जो काम की नहीं हैं, गरीब बच्चों को फ्री ऑफ कॉस्ट दे सकता है, तो वो होगा बुक बैंक। और ये जो बुक बैंक है ये गरीबों के काम आएंगे। तो Punjab की एजुकेशन मिनिस्टर अरुणा चौधरी, उन्होंने ये लॉन्च करी बुक बैंक। ये Punjab गवर्नमेंट पहली गवर्नमेंट है जिन्होंने इस तरह का बुक बैंक लॉन्च करा है। दिलीप कुमार जी जो ग्रेट एक्टर हैं हमारे, दिलीप कुमार जी अभी थोड़े बीमार भी चल रहे थे वो, तो दिलीप कुमार जी को आजीवन अपने सिनेमा में योगदान के लिए Punjab एसोसिएशन ने दिया है living legend life time achievement award. Living legend life time award. और दिलीप कुमार जी को और बहुत बड़े बड़े अवार्ड मिल चुके हैं। दादा साहेब फाल्के अवार्ड मिल चुका है, पद्म विभूषण मिल चुका है जो भारत का दूसरा सबसे बड़ा नागरिक सम्मान है। तो दिलीप कुमार जी को क्या मिला है Punjab एसोसिएशन द्वारा? Living legend life time achievement award. Punjab की जो सरकार है उन्होंने आधार कार्ड को कंपलसरी कर दिया है। अगर आपको राशन कार्ड की दुकान पे जाना है और आपको चीज़ें खरीदनी है सब्सिडाइज प्राइस पे, जो राशन के डिपो जिन्हें बोलते हैं, राशन के कार्ड जो दुकानें होती हैं, तो वहाँ पे रेशन अगर आपको लेना है या फिर आपको सब्सिडाइज्ड जो सब्सिडी मिलती है सरकार की तरफ से, स्कीम्स होती हैं बहुत सारी, उनका फ़ायदा लेना है तो आधार कार्ड कंपलसरी है। पहले राशन कार्ड कंपलसरी था रेशन शॉप्स वगैरह पे या सरकार की स्कीम्स का फ़ायदा लेने के लिए, अब आधार कार्ड को कंपलसरी कर दिया गया है। और सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर आप जानते हैं, आपको अपने बैंक अकाउंट में जो पैन नंबर है उसे भी आपको उससे लिंक करना पड़ेगा आधार से। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो आपको करनी पड़ेंगी। अब बात करते हैं नॉर्दर्न जोनल काउंसिल की मीटिंग हुई 28वीं और इसको चेयर किया हमारे गृह मंत्री राजनाथ सिंह ने। चंडीगढ़ के अंदर ये हुई थी। अब ये जोनल काउंसिल क्या होता है? देखिए, भारत को 5 जोनल काउंसिल में बांटा गया है, सेंट्रल, वेस्टर्न, नॉर्दर्न, सदर्न और ईस्टर्न। ये 5 जोनल काउंसिल एस्टेब्लिश हुए थे स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट 1956 के तहत। और नॉर्दर्न जोनल काउंसिल में कौन कौन है? चंडीगढ़, Punjab, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर, राजस्थान और दिल्ली। ये है northern zonal council. Zonal council का मतलब ये होता है कि जो नॉर्थ के राज्य हैं वो आपस में मिलेंगे और अपनी कोई अगर कोई प्रॉब्लम है उसे सुलझाएंगे। क्योंकि देखिए, अगर दो राज्यों के बीच में, मैं रिपीट करता हूं, अगर दो राज्यों के बीच में कोई डिस्प्यूट है, कोई लड़ाई है, तो फिर उसे सिर्फ सुप्रीम कोर्ट सुलझा सकता है और सुप्रीम कोर्ट जो फैसला देगा वो मान्य होता है। तो उसमें हो सकता है कि जो राज्य हैं उनको किसी को मान्य ना हो, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया तो मानना पड़ेगा। मैं एक एग्जाम्पल देता हूँ।
SYL ये बन रहा है, सतलुज लिंक, जो हरियाणा और Punjab में लड़ाई चल रही है, बहुत टाइम से लड़ाई चल रही है। अब इस पे सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला है Punjab को मानना पड़ेगा। और Punjab जो है, Punjab ने कुछ लोकल परिवर्तन करे थे अपने स्टेट कानूनों में, सुप्रीम कोर्ट ने उन्हें नकार दिया। इसलिए Punjab ने यह कहा है कि वो आउट ऑफ कोर्ट सेटलमेंट करना चाहता है SYL को लेकर हरियाणा के साथ, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने अगर फिर Punjab को कुछ कह दिया या कुछ वर्डिक्ट में आ गया तो Punjab मानने के लिए मजबूर हो जाएगा। इसीलिए जोनल काउंसिल का फ़ायदा ये होता है कि आप कोर्ट के बाहर ही अपने जो बात करके, वार्ता करके अपने जो इश्यूज़ हैं उन्हें सुलझा सकते हो। ये होता है जो इंटर स्टेट इश्यूज़ हैं उनको सुलझाया जाता है जोनल काउंसिल की मीटिंग के अंदर। तो 28वीं मीटिंग हुई थी नॉर्दर्न जोनल काउंसिल की चंडीगढ़ में। Punjab के पूर्व डीजीपी, डीजीपी होता है director general of police, DGP से ऊपर स्टेट में कोई नहीं होता। कोई भी आईपीएस ऑफिसर वो समझ लीजिए बिल्कुल रिटायर जब होने वाला होता है तो डीजीपी बनता है स्टेट के अंदर, डीजीपी से ऊपर कोई नहीं होता, याद रखिए। तो Punjab के पूर्व डीजीपी केपीएस गिल बहुत पॉपुलर थे, क्योंकि Punjab में जो बब्बर खालसा वगैरह का जो आतंकवाद था, जो दूसरा तरह का मिलिटेंसी थी, उनको ख़त्म करने में, उनको शांत करने में बहुत बड़ा रोल था केपीएस गिल का। 82 साल के थे, दिल्ली के गंगाराम हॉस्पिटल में इन्होंने अपनी आखिरी सांस ली। इन्हें पद्मश्री भी मिला था 1989 में। अब इन्होंने दो किताबें लिखी हैं जो एग्जाम में जरूर आएंगी। केपीएस गिल की दो किताबें लिखी हुई हैं। एक इन्होंने लिखी है साध्वी खोसला के साथ मिलके, इस किताब का नाम है Punjab the enemies with in, यानी Punjab हमारे आंतरिक दुश्मन, और दूसरा है the nights of falsehood. तो दोनों किताबों के नाम याद रखिए, the nights of falsehood and the enemies within. इसके अलावा Punjab की सरकार ने लॉन्च करी है चीफ मिनिस्टर स्कॉलरशिप स्कीम। ये बच्चों के लिए है, जो एकदम टॉपर हैं उनके लिए है, जो अच्छे नंबर लाएगा उसे ये स्कीम मिलेगी। क्या ये स्कीम प्राइवेट में भी है या सरकारी में ही है? तो इन इंस्टीट्यूशन में पढ़ने वालों के लिए है सिर्फ, जो भी गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक और इंजीनियरिंग कॉलेज के बच्चे हैं उनके लिए। महाराजा रंजीत सिंह यूनिवर्सिटी भटिंडा और IK Gujral Punjab technical university Jalandhar, इनमें पढ़ने वाले बच्चों पर ये अप्लाई होगी, एप्लीकेबल होगी, और इसमें चीप और क्वालिटी एजुकेशन दी जाएगी मेरिटोरियस बच्चों को और गरीब बच्चों को। तो इसमें फ़ीस कम कर दी जाएगी। अब कितनी फ़ीस कम की जाएगी देखते हैं। अगर बच्चा 60 से 70% नंबर ला रहा है क्लास 10 में तो उसे 70% फीस ऑफ होगी। अगर वो 70 से 80% ला रहा है तो 80%, अगर वो 80 से 90 ला रहा है तो 90%, अगर 90 से 100 के बीच में ला रहा है तो पूरी फीस माफ़। Punjab की जो सरकार है उन्होंने यूनाइटेड किंगडम यूके के साथ मिलके एक कौशल विकास का प्रोग्राम स्टार्ट करा है। राज्य में जो युवा हैं उनको कौशल विकास यानी स्किल ट्रेनिंग और टेक्निकल एजुकेशन प्रोवाइड की जाएगी, जिससे उनको रोजगार के बेहतर अपॉर्चुनिटी मिले। इसके लिए Punjab ने यूनाइटेड किंगडम के साथ वो किया है, अनुबंध किया है, एक हाथ मिलाया है। और ये साइन करा टेक्निकल एजुकेशन मिनिस्टर हैं जो चरणजीत सिंह छन्नी और ब्रिटेन के deputy high commissioner Andre Iyer ने 1 जून को चंडीगढ़ के अंदर।
इस स्कीम के तहत पंजाब जो यूके है वो अपने स्किल डेवलपमेंट के जो एक्सपर्ट हैं, कौशल विकास करने में जो माहिर लोग हैं अपने, वो लंदन से, इंग्लैंड से भेजेगा पंजाब में, जो यहाँ पे आके ट्रेनिंग देंगे। पंजाब की सरकार ने एक ट्राइपार्टाइट एग्रीमेंट किया है। ट्राइपार्टाइट मतलब होता है जिसमें तीन पार्टी होती हैं। जैसे जनरली जो कॉन्ट्रैक्ट होता है वो दो पार्टी के बीच में होता है, ए और बी। अब सी भी आ गया तो वो हो गया ट्राइपार्टाइट। तो ट्राइपार्टाइट एग्रीमेंट में कौन कौन है? केंद्र सरकार है, एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया है और पंजाब की सरकार है। ये क्यों किया है? देखिए, एक स्कीम आई है जिसका नाम है उड़ान, यानी उड़े देश का आम नागरिक। उड़े देश का आम नागरिक। इसमें बेसिकली ये है कि भारत के जो अनसर्व्ड और अंडरसर्व्ड एयरपोर्ट हैं उनको कनेक्टिविटी दी जाएगी। अनसर्व्ड एयरपोर्ट वो होते हैं जहाँ पे कोई भी फ्लाइट नहीं जाती, सिर्फ एयरपोर्ट बना के छोड़ दिया। और अंडरसर्व्ड एयरपोर्ट वो होते हैं जहाँ पे फ्लाइट बहुत कम जाती है, रिक्वायरमेंट से काफ़ी कम। तो उड़ान स्कीम में इनको रीजनल कनेक्टिविटी प्रोवाइड की जाएगी, इसलिए स्कीम को बोलते हैं रीजनल कनेक्टिविटी स्कीम। और ये चार एयरपोर्ट हैं जो ये कनेक्ट किए जाएंगे। कौन कौन से? भटिंडा, लुधियाना, पठानकोट और आदमपुर। ये चार एयरपोर्ट हैं जो उड़ान के तहत कवर किए गए हैं। इसके अलावा 1 लाख सीट ऐसी हैं जो पैसेंजर्स को मुहैया कराई जाएंगी, जिनमें 50% सीट ऐसी हैं जो सस्ते में करवाई जाएंगी। देखिए, फेयर कैप जरूरी है। अगर आप कहते हैं उड़े देश का आम नागरिक, आम नागरिक को उड़ाना है तो फ्लाइट की टिकट सस्ती होनी चाहिए। इसीलिए जो 1 घंटे तक की फ्लाइट है वो कंसेशन में 2500 रुपये तक में भी मिल सकती है आपको। और जो पहली फ्लाइट उड़ान के तहत चली वो चली शिमला से दिल्ली। तो 50% जो सीट होंगी 1 लाख में वो सब्सिडाइज्ड होंगी, कंसेशनल फेयर होंगे उन पर। अब इसको फंड कौन कर रहा है? अब ये कंसेशन जो मिलेगा, एयरलाइंस जो है उनका तो नुकसान है, तो एयरलाइन कहेंगे हम तो प्लेन नहीं उड़ाएंगे, इसीलिए वो पैसा सरकार देगी और वो जो गैप आ जाएगा बीच में उसको सरकार भरेगी। लेकिन इसमें केंद्र सरकार भी भरेगी और स्टेट भी भरेगी। तो 80:20 का रेशियो है, यानी 80% केंद्र सरकार देगी, 20% पंजाब की सरकार देगी, जो भी इसमें खर्चा होगा उड़ान स्कीम में। पंजाब के मशहूर लेखक, ये प्लेज लिखते थे, नाटक वगैरह लिखते थे, थिएटर वगैरह लिखते थे। इनका नाम है अजमेर सिंह औलख, मनसा के थे ये। इनका निधन हो गया पंजाब में, 75 साल के थे। इन्हें साहित्य अकेडमी अवार्ड मिला था 2006 में। इनका नाटक है जिसका नाम है इश्क बाजो नमाज दा हज नहीं, इश्क बाजो नमाज दा हज नहीं, इसके लिए इन्हें 2006 में मिला था साहित्य अकेडमी अवार्ड। हमारे जो फूड प्रोसेसिंग मिनिस्टर हैं हमारी हरसिमरत कौर बादल, हरसिमरत कौर बादल जो हैं ये शिरोमणि अकाली दल पार्टी की हैं और एनडीए का हिस्सा है। और इन्होंने नींव रखी, पंजाब में बन रहा है पहला maize based food park. Maize क्या होता है? मेज होता है भुट्टा या मक्का।
जो कॉर्न होता है बेसिकली CORN corn, उसे बोलते हैं मेज। अब पंजाब में अगर गेहूं और चावल छोड़ दें तो तीसरे नंबर पे जो मेन फूड क्रॉप है वो मेज़ है। लेकिन मेज़ में क्या होता है कि मेज़ उतना पॉपुलर नहीं है इंडिया में कंपेयर टू वेस्टर्न कंट्रीज। पर मेज़ का एक सबसे बड़ा फ़ायदा क्या है? मेज़ का सबसे बड़ा फ़ायदा ये है पानी बहुत कम लगता है, और पंजाब का जो ये एरिया है कपूरथला का, इसमें काफ़ी पानी की शॉर्टेज है। तो यहाँ पे लगाया है रेहाना जटन विलेज में कपूरथला में maize park, maize based food park. Punjab का पहला मेज़ बेस्ड फूड पार्क है ये, याद रखिए। और इसका फ़ायदा ये होगा कि कम पानी में भी ये उगाया जा सकता है और इससे फूड सिक्योरिटी भी हो सकती है आगे जाके, अगर हम मेज़ सफिशिएंट हमारे पास हो। क्योंकि अगर हम देखें वेस्टर्न कंट्रीज और यूरोप वगैरह, उसमें मेज़ एक बहुत मेन स्ट्रीम क्रॉप है। ये फूड पार्क 55 एकड़ की ज़मीन पे बनेगा, 123 करोड़ रुपए की लागत से बनेगा और इसमें 50 करोड़ रुपया देगी केंद्र सरकार फाइनेंशियल असिस्टेंस। इसके अलावा इसे डेवलप कौन कर रहा है? इस कंपनी का नाम है Sukhjeet mega food park and infra limited. और इससे सरकार ऐसा कह रही है कि 450 से 500 करोड़ रुपए हमारी इनकम होगी साल की। एक एग्रीमेंट साइन हुआ है, पंजाब में बनेगा एक इंडिया का पहला, याद रखिए इंडिया का पहला technology and innovation support centre, जिसको शॉर्ट में बोलते हैं TISC, TISC। और इसका फोकल पॉइंट कौन होगा, मतलब कौन सी भारत में ऑर्गेनाइजेशन है जो इसको मैनेज करेगी, इसको प्रमोट करेगी, उसका नाम है सिपम, यानी the cell for IPR promotion and management. IPR बोलते हैं इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स को। और भारत में इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी जो राइट है वो काफ़ी पुअर है, पेटेंट प्रोटेक्शन बहुत पुअर है, कॉपीराइट प्रोटेक्शन बहुत पुअर है। तो IPR को प्रमोट करने के लिए ये किया है department of industrial policy and promotion यानी DIPP, ministry of commerce and industry, government of India, इन्होंने मिलकर ये एग्रीमेंट साइन किया है Punjab state council of science and technology के साथ। और ये बनेगा भारत का पहला TISC Punjab के अंदर। पंजाब की जो सरकार है इन्होंने एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसका नाम है फाइंड। फाइंड मतलब foundation for innovative new diagnostics, health care की ऑर्गेनाइजेशन है। इन्होंने ये बेसिकली करते क्या है, फाइंड ऑर्गेनाइजेशन करती क्या है, ये डिजीज़ को स्कैन करती है, लोगों की जांच करती है कहीं उन्हें डिजीज़ है तो नहीं। कौन सा disease? Hepatitis C, mainly hepatitis C, और इसके अलावा एड्स है, HIV वगैरह, इंट्रावीनस ड्रग यूजर्स, ये सब चेक करेगी, हाई रिस्क पेशेंट को स्क्रीन करेगी। उसके लिए पंजाब की सरकार ने MOU sign किया है फाइंड कंपनी के साथ, foundation for innovative new diagnostics. और ये MOU sign हुआ वर्ल्ड हेपेटाइटिस डे के दिन, जो होता है 28 जुलाई को। हेपेटाइटिस भी कई तरह का होता है, A B C इत्यादि। मेन बात यह है हेपेटाइटिस अफेक्ट करता है बॉडी में लिवर को। और पंजाब जो है ये पहला इस तरह का भारत के अंदर वो है जिन्होंने इंजेक्शन सेफ्टी प्रोग्राम WHO का, उसके तहत ये एक MOU sign किया है। और पंजाब के हेल्थ मिनिस्टर हैं ब्रह्म मोहिंद्रा।
Punjab ने एक और स्कीम स्टार्ट करी है जिसका नाम है care companion programme. Care companion programme क्या है? इसको भी हमारे हेल्थ मिनिस्टर ब्रह्म मोहिंद्रा ने ही लॉन्च करा है। ये स्कीम ये है कि जो पेशेंट आते हैं, पेशेंट को एजुकेट करो, उनकी फैमिली को एजुकेट करो, जिससे रिजल्ट अच्छे मिले। जो जागरूकता है रोग की वो फैलाओ जितनी हो सकती है। तो state department of health and family welfare, उन्होंने एक MOU sign करा है इसके लिए नूरा हेल्थ इंडिया ट्रस्ट के साथ। ये एक बेसिकली NGO है, नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है, जो केयर कंपेनियन प्रोग्राम को इंप्लीमेंट करेगी। यानी पेशेंट एजुकेशन प्रोग्राम है ये केयर कंपेनियन प्रोग्राम। कंपेनियन मतलब क्या होता है? जो पेशेंट के सगे संबंधी हैं, जो साथ में फैमिली है या जो उसके साथ जो आते हैं, उनको एजुकेट करना है। यानी पूरी तरह से फैमिली एंगेजमेंट के थ्रू हमें डिजीज़ पे कंट्रोल पाना है। तो इसका जो एम है वो क्या है? इसका एम ये है कि जो Punjab में इन्फेंट डेथ होती हैं, इन्फेंट डेथ मतलब क्या है? जो बच्चे पैदा होते ही मर जाते हैं, खासकर जो शुरू के 30 दिनों में पैदा होते ही शुरू के 30 दिनों में बच्चे मर जाते हैं इन्फेक्शन की वजह से या दूसरे हेल्थ कॉम्प्लिकेशन की वजह से, वो हमें कम करना है। यानी इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट हमें कम करनी है। अब Punjab की सरकार ने एक और स्कीम चलाई है जिसका नाम है अपनी गड्डी अपना रोजगार। ये स्कीम क्या है? ये रोजगार के लिए किया है, यानी दोनों चीज़ें हैं, स्किल डेवलपमेंट भी है और रोजगार भी है। कैसे? इसके लिए उन्होंने पार्टनरशिप करी है ऊबर के साथ, UBER, Uber के साथ। तो बेसिकली इसमें टैक्सी वगैरह चलाई जाएंगी ऊबर की, मोहाली, लुधियाना, जीरकपुर और खरार रीजन में। ये अभी कम एरिया में करिए, बाद में पूरे एरिया में फैला दी जाएगी। इसमें जो मोबाइल ट्रांसपोर्ट है, जैसे टैक्सी है वगैरह, इन बाइक टैक्सी, दोपहिया जो टैक्सी होती है, और साथ में फोर व्हीलर भी। और फर्स्ट फेज़ में अभी सिर्फ टू व्हीलर है, बाद में फोर व्हीलर भी आ जाएंगे इसमें। तो उस जो यूथ है उन्हें पहले वो सिखाया जाएगा, और उन्हें सबसे बड़ी बात यह है कि जो टू व्हीलर हैं और फोर व्हीलर हैं वो कम पैसों में दिए जाएंगे, यानी सब्सिडाइज रेट पे दिए जाएंगे, जिससे जो गरीब लोग हैं, जो अनएम्प्लॉयड यूथ है, जिनके पास रोजगार नहीं है, वो कम पैसों में टैक्सी या बाइक खरीद के उसको टैक्सी की तरह यूज़ करके अपना पेट पाल सके। Punjab की सरकार ने नई ट्रांसपोर्ट पॉलिसी बनाई है। अभी नई ट्रांसपोर्ट पॉलिसी क्या है? देखिए, इसमें जो डिस्ट्रिक्ट ट्रांसपोर्ट ऑफिसर हैं, DTO, वो सिस्टम खत्म कर दिया है, पूरा पूरा खत्म कर दिया है, और ये दो चरणों में होगा। दूसरी बात, एक बार ये स्कीम जब लागू हो गई तो लगभग 5432 बसें और 6700 मिनी बस, 78 लग्जरी बस वगैरह, इनका जो लाइसेंस है वो कैंसिल कर दिया जाएगा। याद रखिए इनका, और इनको दोबारा अप्लाई करना पड़ेगा न्यू ट्रांसपोर्ट पॉलिसी के तहत। इसमें जो प्राइवेट ऑपरेटर हैं, जो प्राइवेट गाड़ी चालक हैं, उन्हें 25% से ज़्यादा परमिट नहीं मिलेगा किसी पर्टिकुलर रूट के लिए। याद रखिए, यानी एक प्राइवेट ऑपरेटर को, चाहे वो एक कंपनी हो, एक पर्सन हो, कोई भी एक कंपनी हो, एक पार्टी हो, एक पर्सन हो, उसको एक रूट के लिए 25% से ज़्यादा टोटल परमिट जो है वो एक रूट से के लिए नहीं मिलेंगे मतलब।
और दूसरी बात इसमें यह है कि ये 5 साल के लिए अप्लाई होगा। ये इसका जो लाइसेंस मिलेगा आपको दोबारा अप्लाई करने पे मिलेगा भी, ये 5 ईयर्स के लिए अप्लाई होगा फ्रॉम डेट ऑफ इशू, और 5 साल के लिए वैलिड रहेगा डेट ऑफ रिन्यूअल से। अगर रिन्यू कर रहे हो तो उससे 5 साल के लिए अगले, मतलब टोटल 5 साल के लिए वैलिड रहेगा। और जैसा मैंने बताया 25% से ज़्यादा परमिट नहीं दिए जाएंगे किसी भी एक पार्टी को एक रूट के लिए। और इसमें एम्प्लॉयमेंट क्रिएट की जाएगी यारी एंटरप्राइजेज स्कीम के तहत, जिसमें यूथ को अगेन सब्सिडी प्रोवाइड की गई है। Punjab के जो वित्त मंत्री हैं, फाइनेंस मिनिस्टर, उन्होंने Punjab का बजट पेश किया है। Punjab का बजट पेश किया है मनप्रीत बादल ने, और जो टोटल बजट है इस बार वो है 1.11 लाख करोड़, 1,18,000 करोड़ का बजट है ये इस वित्तीय वर्ष के लिए, 1 अप्रैल 2017 से 31 मार्च 2018। अब ये बजट क्या है, किस बारे में बात होगी इस पर। देखिए, Punjab के ऊपर कर्ज बहुत ज़्यादा है इस वक्त, तो इसमें फिस्कल प्रूडेंस दिखाई गई है, यानी कि बहुत ज़्यादा फ्री वाइज वगैरह नहीं है। ऐसा नहीं है कि सब कुछ चीज़ें फ्री में बांट दो, उस तरह का बजट नहीं है ये। इसमें दोनों चीज़ की गई हैं, स्कीम भी है और साथ में फिस्कल स्टेबिलिटी भी रखी गई है। Punjab का जो उधार है वो जब तक ये साल ख़त्म होगा, यानी 31 मार्च 2018 तक कितना हो जाएगा, 1,95,000 करोड़ हो जाएगा Punjab के ऊपर कर्ज। तो Punjab कैसे चुकाएगा, Punjab कैसे चुकाएगा इतना कर्ज? तो इसके लिए काफ़ी सारी चीज़ें की गई हैं, इन पर हम चर्चा करते हैं। बजट के अंदर क्या क्या है? बजट के अंदर जो लड़कियां हैं गवर्नमेंट स्कूल्स में और कॉलेजेस में, उनकी एजुकेशन फ्री कर दी गई है Punjab में। ये बहुत बड़ा कदम उठाया है Punjab की सरकार ने नारी सशक्तिकरण के लिए, वुमेन एम्पावरमेंट के लिए, गर्ल एम्पावरमेंट के लिए। नर्सरी से लेकर पीएचडी की तक की पढ़ाई फ्री लड़कियों के लिए पूरे राज्य में, गवर्नमेंट स्कूल्स में और कॉलेजेस में। दूसरी बात, जैसा मैंने बताया, महिलाओं के सशक्तिकरण के लिए एक चीज़ और करी गई है, 33% से बढ़ा के लोकल बॉडीज़ में और पंचायती राज में जो आरक्षण है वो 50% कर दिया गया महिलाओं के लिए। 1500 करोड़ रुपए किसानों का कर्ज माफ करने के लिए रखा गया, यानी waiving crop loans of distress farmer के लिए 1500 करोड़ रुपए रखा गया है। जो लोन वेवर स्कीम है वो क्या है? अगर कोई स्मॉल एंड मार्जिनल फार्मर है जिसके पास 5 एकड़ तक जमीन है तो 2 लाख रुपए, और अगर कोई भी फार्मर है मार्जिनल फार्मर के अलावा ऑल अदर मार्जिनल फार्मर, उनके लिए भी फ्लैट 2 लाख रुपीज़ का माफ लोन। इससे 25 लाख फार्मर जो हैं वो फ़ायदा पहुंचेगा, और 8.75 लाख फार्मर जिनके पास 5 एकड़ तक ज़मीन है उनको फ़ायदा मिलेगा इस स्कीम के तहत। इसके अलावा देखिए, Punjab सरकार का जो रेवेन्यू एक्सपेक्ट किया गया है वो एक्सपेक्ट किया गया है लगभग 40,000 करोड़, 39,500 करोड़। सरकार का सबसे ज़्यादा खर्चा किस में होता है? सरकार का सबसे ज़्यादा खर्चा होता है सैलरी देने में। जो सरकार के जितने भी सरकारी अधिकारी हों, चाहे वो टीचर हों, चाहे वो मतलब कोई भी सरकारी जॉब में है, तो जितना भी रेवेन्यू अर्न करती है सरकार, अब आप देखिए प्रोजेक्शन क्या है, लगभग 39,500 करोड़ का सरकार की कमाई होगी इस साल में, ये एस्टिमेशन है। उसमें 31,000 करोड़ इसमें से सैलरी में चला जाएगा, यानी 3/4 धन सैलरी में चला जाएगा। तो ये सैलरी आउटगो है, और सैलरी तो बढ़ती जा रही है, अब 7th पे कमीशन के हिसाब से सैलरी मिलेगी।
इसके अलावा जो कैप्टन अमरिंदर सिंह हैं उन्होंने किसानों को ये कहा है कि अगर आप चाहें तो अपनी पावर सब्सिडी छोड़ दें अपनी मर्जी से, अपनी खुद की मर्जी से। यानी कि एक तरह का गिव it up campaign है ये। जैसे आपको याद होगा नरेंद्र मोदी जी ने चलाया था एलपीजी गैस के लिए कि अगर आपको लगता है आपके पास भगवान का दिया सब कुछ है वो है, तो अपनी एलपीजी गैस की सब्सिडी छोड़ दो। तो इसीलिए कैप्टन अमरिंदर सिंह ने भी ये कहा है कि अगर जो बड़े फार्मर हैं जिनके पैसों की कोई दिक्कत नहीं है ज़्यादा, वो अपनी पावर सब्सिडी को फॉरगो कर दें, उन्हें छोड़ दें अपनी खुद की इच्छा से। और ये सब्सिडी का अमाउंट कितना रखा गया है? सब्सिडी जो है सरकार ने कहा है इसका अमाउंट जो एस्टिमेट किया गया है वो है लगभग 10,000 करोड़। पहले था लगभग 8,966 करोड़, लेकिन अब है 10,255 करोड़। तो याद रखिए। और ये सब्सिडी बढ़ क्यों गई है? क्योंकि जो ट्यूबवेल कनेक्शन वगैरह हैं वो भी बढ़े हैं, कंजम्पशन है जो ट्यूबवेल कनेक्शन की वो भी बढ़ी है, तो उससे ट्यूबवेल को चलाने के लिए बिजली यूज़ होती है, इसीलिए बिजली की रिक्वायरमेंट भी बढ़ी है, तो सब्सिडी का अमाउंट भी बढ़ा है 10,255 करोड़। इसके अलावा urban area project, urban area project कौन कौन से होते हैं? जैसे स्मार्ट सिटी है, Amrut, Atal mission for rejuvenation urban transformation, यानी शहरों को रीप्लान किया जाएगा, उनका नवीनीकरण किया जाएगा, उसके लिए जो स्कीम है वो है अमृत। तो अमृत, स्वच्छ भारत मिशन शहरों में, उस सब के लिए अर्बन प्रोजेक्ट्स के लिए जो पैसा है वो लगभग डबल कर दिया गया है, 4,610 करोड़, 2,268 करोड़ से बढ़ा के। रियल एस्टेट सेक्टर डाउन है, प्रॉपर्टी वैसे ही डाउन है, तो प्रॉपर्टी को रिवाइव करने के लिए एक चीज़ करी है, क्या करी है? स्टैम्प ड्यूटी जो है पहले थी 9%, इसमें 3% की छूट कर दी गई है, अब ये होगी सिर्फ 6%, 3% के कट कर दिया गया है। तो बहुत बड़ा चेंज है ये। स्टैम्प ड्यूटी जो होती है काफ़ी ज़्यादा होती है, तो 9% से घटा के कर दिया गया है 6%। इसके अलावा बजट के अलावा कुछ और बात करते हैं खेल की। Punjab में जो आपको याद होगा एशियन एथलेटिक्स चैंपियनशिप हुई थी भुवनेश्वर में 6 से 9 जुलाई, इसके लिए क्वालिफायर्स अरेंज किए गए थे जिसका नाम था 21st federation cup national senior athletics championship. ये हुई थी पटियाला Punjab में। इसको ऑर्गेनाइज करा एथलेटिक्स फेडरेशन ऑफ इंडिया और इसको पंजाब एथलेटिक्स एसोसिएशन और स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया ने मिलकर ऑर्गेनाइज किया। अब इसमें जो मेन विनर हैं वो आपको सिर्फ याद रखने हैं 4। नीरज चोपड़ा जैवलिन में गोल्ड मेडलिस्ट, सरिता सिंह उत्तर प्रदेश की, इन्होंने नया नेशनल रिकॉर्ड बना दिया हैमर थ्रो और गोल्ड मेडल जीता, लेकिन नेशनल रिकॉर्ड भी बना दिया साथ में, तो याद रखिए सरिता सिंह। जैवलिन थ्रोअर अनु रानी, इन्होंने भी अपना ही नेशनल रिकॉर्ड तोड़ दिया और गोल्ड मेडल जीत लिया। और ड्यूटी चंद ने 100 मीटर स्प्रिंट जीती। इसके अलावा हार्ट ऑफ एशिया समिट हुई अमृतसर के अंदर, ये दिसंबर में हुई थी। वैसे मैं इसमें जनवरी से लेके जुलाई तक के कर रहा हूँ, लेकिन ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि दिसंबर में हुई थी, लेकिन ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। 6th heart of Asia summit Amritsar में हुई। हार्ट ऑफ एशिया ये है कि अफगानिस्तान का कैसे विकास किया जाए, इसके लिए एक ऑर्गेनाइजेशन बनाई हुई है। और हार्ट ऑफ एशिया कॉन्फ्रेंस जो हुई भारत में हुई अमृतसर में, इन्होंने अडॉप्ट करा अमृतसर डिक्लेरेशन।
इसमें टेररिज्म पे बात हुई, सबसे मेन बस ये याद रखिए, टेररिज्म को लेकर इस बार बात हुई। सेंटर जो टॉपिक था इस बार वो था टेररिज्म। इसमें प्रेसिडेंट जो अफगानिस्तान के हैं मोहम्मद अशरफ घानी, उन्होंने इनॉग्रेट किया इसे प्रधानमंत्री मोदी के साथ मिलके। और इसमें पाकिस्तान के प्रधानमंत्री उस वक्त जो थे नवाज शरीफ, उनके फॉरेन अफेयर एडवाइज़र सरताज अजीज़ भी आए थे। तीन मुख्य मुद्दे हैं जिन पे इसमें बात हुई। एक कि हम अफगानिस्तान में टेररिज्म कैसे ख़त्म कर सकते हैं, खासकर जो तालिबान वाला टेररिज्म है यहाँ पे, आईसिस वाला नहीं है, तालिबान वाला ज़्यादा है, और उस स्टेबिलिटी कैसे ला सकते हैं, सिक्योरिटी कैसे ला सकते हैं। दूसरा, अफगानिस्तान को हम इकोनॉमिकली कैसे ग्रो कर सकते हैं, स्ट्रेंथन कर सकते हैं, आर्थिक तौर पर कैसे उसे मजबूत कर सकते हैं, और अफगानिस्तान में डेवलपमेंट कैसे कर सकते हैं। हार्ट ऑफ एशिया कॉन्फ्रेंस है क्या? इसका पूरा नाम है heart of Asia Istanbul process. Istanbul एक शहर है टर्की के अंदर। अब ये स्टार्ट हुई थी नवंबर 2011 में टर्की के अंदर। इसमें बेसिकली ये था कि हम अफगानिस्तान के अंदर सारे देश मिलकर कैसे पीस, सिक्योरिटी और डेवलपमेंट ला सकते हैं। तो इसकी जो प्रीवियस कॉन्फ्रेंसेज है वो कहाँ कहाँ हुई हैं? सबसे पहले इस्तानबुल में हुई थी 2011, फिर काबुल में, फिर अलमाटी में, फिर बीजिंग में, फिर इस्लामाबाद में। तो ये सब याद रखिए। अलमाटी कजाकिस्तान में, कजाकिस्तान जिससे हमने अपने 25 साल पूरे कर लिए हैं राज्यिक संबंध के, डिप्लोमेटिक टाइज, और इसराइल से भी 25 साल पूरे हो गए हैं। और इसमें मेंबर्स कौन कौन हैं? मेंबर हैं Afghanistan, Azerbaijan, China, India, Iran, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Pakistan, Russia, Saudi Arabia, Tajikistan, Turkey, Turkmenistan और UAE। ये मेंबर्स हैं। और कुछ सपोर्टिंग कंट्री हैं, कुछ सपोर्टिंग ऑर्गेनाइजेशन है जैसे UN, SAARC वगैरह इसे सपोर्ट करते हैं। तो ये थे कंप्लीट पिछले 7 महीने के पंजाब के करंट अफेयर। I hope इसमें जो भी मैंने आपको बताया वो आपने अच्छे से पढ़ा है, अच्छे से एब्जॉर्ब करा है वो। अब अगर आपने ये वीडियो अच्छे से देखा तो एक सवाल पूछूंगा, उसका जवाब दीजिए। कौन सा ऐसा डैम है जो जम्मू कश्मीर और पंजाब ये मिलके बना रहे हैं? पंजाब और जम्मू कश्मीर, पहले जम्मू कश्मीर ने उसमें टांग अड़ा दी थी, वो काफ़ी टाइम से स्टॉल पड़ा हुआ है, लेकिन अब वो दोबारा रिवाइव किया गया है। उस डैम का नाम कमेंट में लिख के बताइए। Thanks for watching.